डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 21 February 2022 से लेकर 27 February 2022 तक के साप्ताहिक राशिफल के बारे में। साप्ताहिक राशिफल जो मेरी चैनल पे आता है वो लग्न पर आधारित होता है। प्रमुखतः लग्न से चंद्रमा की क्या गति रहती है पूरे हफ्ते और बाकी ग्रहों के साथ किस तरह के योग बनते हैं उस पे आधारित होता है। आपको लग्न से ही देखना चाहिए। यदि आपको अपना लग्न नहीं पता तो आप अपनी राशि से भी ऑब्जर्व कर सकते हैं, लेकिन प्रमुखतः जो saptahik rashifal होता है वो लग्न पर आधारित होता है। हर लग्न का उपाय भी राशिफल के साथ बताया जाता है। तो शुरुआत करते हैं साप्ताहिक राशिफल का मेष के साथ। लेकिन एक रिक्वेस्ट है कि जो भी चैनल को रेगुलरली देखते हैं सब्सक्राइब भी कर दिया कीजिए, सब्सक्राइब करना एकदम फ्री होता है। तो शुरुआत करते हैं साप्ताहिक राशिफल का मेष के साथ। 21 तारीख की सुबह चंद्रमा तुला यानी कि Libra में प्रवेश कर जाएंगे और 23 तारीख की सुबह करीबन दस साढ़े दस के आसपास तक यहीं पे रहेंगे, यानी कि आपके लग्न से सातवें घर में। सातवें घर में आना चंद्रमा का वैसे न्यूट्रल होता है, ना ज़्यादा अच्छा ना ज़्यादा बुरा, लेकिन आपके लिए फिर भी थोड़ा अच्छा ही रहता है क्योंकि चंद्रमा आपके लिए चौथे घर के स्वामी हैं। एक केंद्र भाव के स्वामी का दूसरे केंद्र में जाना अपने आप में राजयोग बनाता है और जब चंद्रमा ये राजयोग बना रहे हैं तो उनकी दृष्टि आपके लग्न पर रहेगी। तो हफ्ते की शुरुआत आपके लिए पॉजिटिव ही दिख रही है। लग्न के स्वामी से यानी कि मंगल से ग्यारहवें घर में बैठे हैं, यानी कि लाभ स्थान में बैठे हैं, वहां से अच्छा है, कुछ ना कुछ लाभ प्राप्ति हो सकती है। और अपने खुद के घर से चौथे घर में, यानी कि कुछ ना कुछ अच्छा आपके लिए हफ्ते की शुरुआत में ही हो सकता है। स्पेशली बिजनेस करते हैं तो आपके लिए और अच्छा रहेगा। शनिदेव की दृष्टि विषयोग बना रही है, इसलिए नई पार्टनरशिप स्टार्ट करने के बारे में मत सोचिएगा हफ्ते की शुरुआत में। और क्योंकि विषयोग है और चंद्रमा आपके चौथे घर के भी स्वामी हैं, तो कभी-कभी थोड़ा सा लो फील कर सकते हैं, थोड़ा सा शॉर्ट टर्म डिप्रेशन का आप शिकार हो सकते हैं, कभी-कभी थोड़ा उदास हो सकते हैं, जिसका प्रभाव आपके काफ़ी चीज़ों पर पड़ सकता है। लेकिन अच्छी चीज़ यह है कि बृहस्पति की दृष्टि रहेगी जो काफ़ी नकारात्मकता को अपने आप ही कम कर देंगे, क्योंकि एक तो खुद बृहस्पति हैं, दूसरा आपके भाग्य स्थान के स्वामी हैं। थोड़े खर्चे आपके हफ्ते की शुरुआत में ज़्यादा रहेंगे।
नवांशा कुंडली के हिसाब से अपनी बुद्धिमत्ता का आप हफ्ते की शुरुआत में बहुत अच्छी तरह से प्रयोग कर पाएंगे और उसके बेसिस पे कुछ अच्छा अपने लिए हासिल कर सकते हैं। दशांशा कुंडली बता रही है कि गवर्नमेंट जॉब करते हैं, सेमी गवर्नमेंट जॉब करते हैं या किसी बड़ी इंडस्ट्री में काम करते हैं तो हफ्ते की शुरुआत आपके लिए बहुत अच्छी दिख रही है। बिजनेस करते हैं तो भी अच्छा समय है। लव लाइफ की बात करूं तो जो लोग रिलेशनशिप में आना चाहते हैं थोड़ा आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, धैर्य दिखाना पड़ेगा। हफ्ते की शुरुआत में यदि आपने अप्रोच भी करना है अपने प्रोस्पेक्टिव पार्टनर को, थोड़ा थोड़ा धैर्य दिखा के आपको करना पड़ेगा। और जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनसे भी यही कहूँगा कि जल्दबाजी में आपको कुछ नहीं करना, अपने एक्शंस में, इमोशंस में, थॉट्स में आपको धैर्य रखना है। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो यहाँ भी सेम चीज़ ही दिख रही है कि आपको जल्दबाजी नहीं करनी। आपने यदि जल्दबाजी से कुछ भी किया तो वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम आ सकती है। अपने ऊपर धैर्य रखिएगा, अपने अंदर धैर्य रखिएगा, अपने एक्शंस में, इमोशंस में आपको पेशेंस दिखानी है हफ्ते की शुरुआत में। सेहत की बात करें तो रक्त विकार तंग करेंगे और डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स भी तंग कर सकते हैं। कोई हार्मोनल आपको डिसऑर्डर्स है वो भी आपको थोड़ा तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए ये हफ्ते की शुरुआत का समय अच्छा है। यदि आप सेमी टेक्निकल या नॉन टेक्निकल फील्ड के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए हफ्ते की शुरुआत अच्छी रहेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से छठा स्थान बहुत स्ट्रांग है। आपके दुश्मन आप पर थोड़ा हावी होने की कोशिश कर सकते हैं हफ्ते की शुरुआत में, थोड़ा आपको सतर्क रहना है। तेईस फरवरी की सुबह करीब दस साढ़े दस बजे के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और वृश्चिक में आ जाएंगे आपके लग्न से आठवें घर में। और 25 फरवरी की के दिन के करीबन बारह साढ़े बारह बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से आठवें घर में। आठवें घर में चंद्रमा अनकंफर्टेबल होते हैं, साथ ही में यहाँ पे नीच के भी हो गए हैं और केतु के साथ हैं, राहु केतु का प्रभाव रहेगा, तो ये थोड़ा आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। एक तो चंद्रमा आठवें घर में है, यहाँ पे थोड़े परेशान रहते हैं, नीच के हो गए हैं, केतु के साथ और परेशान रहते हैं। तो ये जो हफ्ते के बीच का समय है ये थोड़ा मानसिक तौर पर आपको कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। यदि ऑलरेडी आपको मानसिक विकार कोई है तो वो थोड़ा और तंग करेगा। लोगों से ज़्यादा बातचीत नहीं करना चाहेंगे, अपने में खोए रहेंगे और ओवर थिंकिंग करेंगे।
एक अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे आठवें घर में जब कोई भी ग्रह नीच का होता है तो थोड़ा सा बल उनको मिल जाता है। किसी भी बुरे घर में छः आठ बारह में कोई ग्रह जब नीच का जाता है तो एक अलग तरह का उनमें बल मिल जाता है। तो भले ही शुरुआत में थोड़ी सी प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़े, लेकिन अंदर से इतनी will power होगी कि हर चीज़ का सामना आप बहुत अच्छी तरह से कर पाएंगे। नवांशा कुंडली यह बता रही है कि जैसा मैंने आपको शुरू में बताया कि ज़्यादा लोगों से आपका बात करने का दिल नहीं करेगा। एक तरह से ये कंफर्म हो रहा है नवांशा कुंडली से, थोड़ा सा आप लोगों से अलग-अलग रहेंगे। दशांशा के हिसाब से यदि आप बाहर से संबंधित कोई जॉब करते हैं तो थोड़ा सा बच के रहेगा, क्योंकि मिसकम्युनिकेशन हो सकता है। आप जो कहना चाहते हैं वो शायद आपके ऑफिस में लोग समझ ना पाएँ, जिसके कारण थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। यदि आप प्रॉपर्टी से संबंधित कुछ काम करते हैं तो कोई बड़ी डील साइन मत कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है उसमें आप फंस जाएं। लव लाइफ की बात करें तो नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते हैं तो हफ्ते के बीच का समय बहुत अच्छा दिख रहा है। कोई पॉजिटिव अपॉर्चुनिटी आपके लिए आ सकती है और नया रिलेशनशिप स्टार्ट होने की बहुत ज़्यादा संभावना है। और जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनके रिलेशनशिप को एक नई एनर्जी मिलती हुई दिख रही है। अच्छा समय है रिलेशनशिप के लिए। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ भी समय अच्छा दिख रहा है। जिन कपल्स के वैवाहिक जीवन में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही थी उनके लिए समय अच्छा है। थोड़ा सा भी आप प्रयास लगाएंगे तो चीज़ें बेटरमेंट की तरफ बढ़ेंगी। सेहत की बात करें तो यदि आपको किडनी संबंधित या फिर कोई भी यूरिनरी संबंधित, मूत्र संबंधित रोग है तो थोड़ी परेशानी आपको हो सकती है। स्टूडेंट्स के लिए ये जो हफ्ते के बीच का समय होगा ये अच्छा दिख रहा है। स्पेशली जो गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से छठा स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है, लेकिन इस बार काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, तो आप काफ़ी कॉम्पिटिटिव रहेंगे और अपने कई रुके हुए काम पूरे करने की आप कोशिश करेंगे। 25 फरवरी के दिन के करीब बारह साढ़े बारह बजे तक चंद्रमा राशि परिवर्तन फिर से करेंगे और आपके नवे स्थान यानी कि भाग्य स्थान में आ जाएंगे धनु राशि में, और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे। भाग्य स्थान में आना चंद्रमा का अपने आप में अच्छा होता है, एक तरह से भाग्य आपका साथ देगा। उससे अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे खुद लग्न के स्वामी यानी कि मंगल के साथ हैं। ये एक राजयोग बन रहा है क्योंकि दो केंद्र के स्वामी एक त्रिकोण भाव में बैठे हैं, बहुत अच्छा राजयोग है। चंद्र मंगल योग बन रहा है जो अपने आप में धन कारक है।
चंद्रमा यहाँ पर धन भाव के स्वामी के साथ होंगे, यानी कि शुक्र के साथ। तो हफ्ते के अंत में धन से संबंधित कोई बहुत अच्छी न्यूज़ आपको मिल सकती है। हफ्ते के अंत का समय आपके लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव दिख रहा है। क्योंकि लग्न के स्वामी मंगल के साथ हैं तो आपकी हेल्थ भी बेटर होगी, फिजिकल हेल्थ काफ़ी अच्छी दिख रही है, फिजिकल एनर्जी आपके अंदर काफ़ी ज़्यादा रहेगी। नवामसा के हिसाब से अपने इमोशंस पर बहुत अच्छा कंट्रोल रहेगा आपका अपने हफ्ते के अंत में। और दशांशा कुंडली यह बता रही है कि प्रमोशन के चांसेस बन सकते हैं हफ्ते के अंत में। लव लाइफ के हिसाब से अच्छा समय है, कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी, अच्छा टाइम स्पेंड कर पाएंगे, कनेक्शन आपका इंप्रूव होगा। और वैवाहिक जीवन की बात करूं तो थोड़ा सा आपको रोमांटिक फैक्टर और ऐड करना पड़ेगा और साथ ही में आपको थोड़ा केयरिंग दिखानी पड़ेगी अपने लाइफ पार्टनर के प्रति, क्योंकि उस चीज़ की शायद अभी कमी है। सेहत के हिसाब से कोई रक्त विकार आपको है, स्पेशली यदि आपको डायबिटीज़ है तो थोड़ा सा आपको सतर्क रहना पड़ेगा। साथ ही में आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम या डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स थोड़ा सा तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए हफ्ते के अंत का समय थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, थोड़े कंफ्यूज रहेंगे और कॉन्फिडेंस की कमी रहेगी और फोकस आपका थोड़ा छिन्न भिन्न रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से सातवां स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो यदि बिजनेस करते हैं तो अचानक से कोई अच्छी न्यूज़ आपको मिल सकती है, अचानक से आपको धन लाभ भी हो सकता है। उपाय आपके लिए यह है कि आपको सोमवार को शिव मंदिर में जाकर कार्तिक जी का दूध से अभिषेक करना है और साथ ही में आपको दुर्गा चालीसा का एक बार पाठ करना है। चलते हैं Taurus यानी कि वृषभ की तरफ। 21 तारीख की सुबह चंद्रमा आपके लिए आपके छठे घर यानी कि Libra में प्रवेश कर जाएंगे और 23 तारीख के सुबह के करीब दस साढ़े दस बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से छठे घर में। छठे घर में चंद्रमा थोड़े विचलित रहते हैं। अच्छी बात यह है कि यहाँ पर बृहस्पति की दृष्टि पड़ेगी, वो चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से हैंडल कर लेंगे, बहुत अच्छी तरह से प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेंगे। और उससे अच्छी चीज़ है कि शनिदेव की दृष्टि भी रहेगी। अब विष योग ज़रूर बन रहा है, लेकिन शनिदेव आपके लिए योग कारक ग्रह है। दो बहुत ही बहुत ही अच्छे स्थानों के स्वामी है, यानी कि भाग्य स्थान और कर्म स्थान के, तो आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रह बनते हैं और उनकी दृष्टि चंद्रमा पर होना साफ बताती है आपके कई रुके हुए काम हफ्ते की शुरुआत में बन सकते हैं। करियर में प्रोग्रेस मिल सकती है, करियर में नए चांसेस मिल सकते हैं और भाग्य का भी संपूर्ण साथ मिलेगा।
करियर या बिजनेस के लिए हफ्ते की शुरुआत का समय बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि दसवें घर में बैठे बृहस्पति की दृष्टि है, नवें घर में बैठे शनिदेव की दृष्टि है, यानी कि भाग्य का साथ मिलेगा कर्म में आगे बढ़ने के लिए, कर्म स्थान में आगे बढ़ने के लिए। तो हफ्ते की शुरुआत आपके लिए बहुत अच्छी, बहुत पॉजिटिव दिख रही है। लग्न के स्वामी यानी कि शुक्र से ग्यारहवें घर में है। अब क्योंकि दोनों ही पाप स्थान में हैं तो थोड़ा आप लालची बन सकते हैं, लालच आपके अंदर आ सकता है और इच्छाओं पर यदि कंट्रोल ना रहा तो कुछ गड़बड़ भी हो सकती है। थोड़े एग्रेसिव रहेंगे आप, क्योंकि चंद्रमा खुद तीसरे घर के स्वामी हैं, छठे में आ रहे हैं, तो थोड़े आप एग्रेसिव ज़्यादा रहेंगे और आपका किसी अपने दोस्त से, रिश्तेदार से, रिलेटिव से थोड़ा बहुत झगड़ा, थोड़ी बहुत बहस भी हो सकती है। नवामसा कुंडली बता रही है कि मोह माया में नहीं फंसना। हो सकता है हफ्ते की शुरुआत में ही माया आप पर अपना जाल बिछाने की कोशिश करे, तो थोड़ा अपनी इच्छाओं पर आपको कंट्रोल रखना है और लालच में तो किसी भी लुभावनी डील में तो आपको बिल्कुल नहीं फंसना, वरना आपका नुकसान हो सकता है। दशांशा के हिसाब से कॉरपोरेट सेक्टर में काम करते हैं, लॉ से संबंधित, कानून से संबंधित कुछ भी आपका काम है तो ये समय अच्छा रहेगा। लव लाइफ ये बता रही है थोड़ा रिलैक्स रहिए। ऐसा दिख रहा है बहुत तनाव है आप दोनों के बीच में, तो थोड़ा रिलैक्स्ड एटमॉस्फेयर रखेंगे हफ्ते की शुरुआत में तो अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन के हिसाब से यदि ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर पा रहे अपने लाइफ पार्टनर के साथ तो इस पर थोड़ा काम कीजिए, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि यही वो चीज़ हो जिसके कारण आप दोनों में दूरियां बढ़ रही हैं। थोड़ा टाइम और स्पेंड करने की कोशिश कीजिए। सेहत की बात करूं तो हड्डियों से संबंधित रोग और यदि आपको कोई भी हृदय संबंधित प्रॉब्लम है तो थोड़ा आपको ध्यान देना है। हाई बीपी है तो भी आपको थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना है हफ्ते की शुरुआत में। स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा सा नेगेटिव दिख रहा है, थोड़ा आप कंफ्यूज रहेंगे, कॉन्फिडेंस लो रहेगा और निर्णय शक्ति आपकी थोड़ी सी कम रहेगी हफ्ते की शुरुआत में। सर्वाष्टक के हिसाब से पांचवा स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो क्योंकि चंद्रमा छठे में है और सर्वाष्टक बता रहा है पांचवा बहुत स्ट्रांग है, स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो ओवर थिंकिंग कर सकते हैं आप। ओवर थिंकिंग से अपने आप को बचाइएगा, वरना थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है। जो अच्छी चीज़ें हैं वो भी आप ढंग से यूटिलाइज नहीं कर पाएंगे। तेईस तारीख की सुबह करीब साढ़े दस बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और वृश्चिक में आ जाएंगे, यानी कि स्कॉर्पियन में, और आपके लग्न से सातवें घर में बैठेंगे।
और 25 तारीख के दिन के करीब बारह साढ़े बारह बजे तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का सातवें स्थान में आना न्यूट्रल ही होता है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा नेगेटिव दिख रहा है। एक तो नीच के हो जाएंगे, नीच के चंद्रमा लग्न को देखेंगे तो थोड़े मानसिक तौर पर परेशान रहेंगे। ऊपर से राहु केतु का प्रभाव है क्योंकि केतु के साथ बैठे हैं और राहु केतु एक्सेस में है, तो ये थोड़ा आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। थोड़ा सा आपको धैर्य रखना है और नेगेटिव सोच से अपने आप को पूरी तरह से बचाना है। इसके साथ ही क्योंकि लग्न के स्वामी आठवें में है और वहां से चंद्रमा बारहवें में है, यानी कि कोई फिजिकल प्रॉब्लम भी हो सकती है, फिजिकल एनर्जी भी थोड़ी आपकी डाउन रह सकती है। बिजनेस करते हैं तो रिस्क मत लीजिएगा, कुछ नया स्टार्ट करने से आपको इस समय बचना है। नवामसा के हिसाब से ओवर एनालाइज नहीं करना चीज़ों को, ज़्यादा सोच सोच के राई का पहाड़ बना सकते हैं और उसके कारण आपके कई काम रुक जाएंगे, बस सोचते ही जाएंगे और उसके कारण बाकी चीज़ों पे आपका फोकस नहीं रह पाएगा। दशांशा यह बता रही है कि गवर्नमेंट संबंधित आपका कोई जॉब है या बैंकिंग संबंधित कोई जॉब है तो आपके लिए ये समय अच्छा रहेगा। लव लाइफ की बात करूं तो थोड़ा एक्सप्रेसिव बनिए, अपने प्यार का इजहार कीजिए। आपके मन में जो प्यार है थोड़ा उसको एक्शंस के थ्रू अपने पार्टनर को एक्सप्रेस कीजिए, उनके लिए कुछ स्पेशल कीजिए तो आपका रिलेशनशिप अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो यहाँ भी सेम ही चीज़ दिख रही है। कोई कुछ स्पेशल कीजिए अपने पार्टनर के लिए, लाइफ पार्टनर के लिए, उनको कोई गिफ्ट दीजिए। अपने प्यार का इजहार करना है आपको, अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना है। सेहत के हिसाब से हृदय संबंधित रोग यदि आपको हैं, हफ्ते की शुरुआत में भी ऐसा ही दिख रहा था, यदि आपको ऑलरेडी कोई कोई भी जैसे ब्लॉकेज है, हृदय संबंधित कोई भी रोग है, तो थोड़ा सा आपको इस हफ्ते ध्यान देना है, स्पेशली शुरुआत में और हफ्ते के बीच में। साथ ही में आ, कोई इन्फेक्शन भी आपको पकड़ सकता है, थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। स्टूडेंट्स के लिए आ, थोड़ा सा चीज़ें बेटर होंगी, लेकिन अभी भी कॉन्फिडेंस की कमी रहेगी और थोड़ा सा कंफ्यूज रहेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से पांचवा स्थान फिर से स्ट्रांग है, लेकिन इस बार काफ़ी ज़्यादा बिंदु मिले हुए हैं, तो भले ही चंद्रमा केतु के साथ है, राहु केतु एक्सेस में है, ये जो सर्वाष्टक से बल मिल रहा है ये आपके चंद्रमा को और आपको थोड़ा सा बल देगा, आप नेगेटिव सिचुएशन में से भी अपने आप को निकाल पाएंगे। 25 तारीख के दिन के करीब साढ़े बारह बजे चंद्रमा फिर से राशि परिवर्तन करेंगे और धनु यानी कि Sagittarius में आ जाएंगे आपके लग्न से आठवें घर में और सप्ताह के अंत तक यहीं पे रहेंगे। थोड़े विचलित होते हैं आठवें घर में।
अच्छी चीज़ है कि यहाँ पर लग्न के स्वामी हैं तो थोड़ा प्रोटेक्शन मिलेगा और यहाँ पर मंगल भी हैं, चंद्र मंगल योग बन रहा है और मंगल अपने आप में विपरीत राजयोग बना रहे हैं। तो वैसे तो बहुत बुरा हो सकता था, लेकिन क्योंकि लग्न के स्वामी का साथ मिल गया, मंगल का साथ मिल गया, विपरीत राजयोग का साथ मिल गया, तो नेगेटिव सिचुएशन में से भी अपने लिए कुछ पॉजिटिव आप अर्जित कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ से बैठ के सारे ग्रह धन भाव को देख रहे हैं तो अचानक से कहीं से पैसा भी आ सकता है। तो जितना बुरा ये हो सकता था उसके विपरीत होगा, क्योंकि एक तो विपरीत राजयोग बन रहा है और लग्न के स्वामी का साथ मिल रहा है, तो हफ्ते का अंत आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। नवामसा के हिसाब से मेहनत कीजिएगा, जितनी मेहनत करेंगे उसका फल आपको कई गुना मिल सकता है हफ्ते के अंत में। दशांशा के हिसाब से बैंकिंग से जुड़ा, IT से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो ऐसा दिख रहा है कि थोड़ा इमोशनल कनेक्शन कम रहेगा, उस पर थोड़ा काम करेंगे तो अच्छा रहेगा। इमोशंस भी बहुत ज़रूरी होते हैं रिलेशन में। कभी-कभी रिलेशन जब थोड़ा सा लंबा चल जाता है तो इमोशंस कभी-कभी कम हो जाते हैं। वैवाहिक जीवन की बात करें तो थोड़ा सा आपको अपने लाइफ पार्टनर के प्रति केयरिंग बनना पड़ेगा। वो आपसे और केयर और टाइम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन शायद आप नहीं दे पा रहे, इसके कारण कंपैटिबिलिटी इश्यूज हो रहे हैं। सेहत के हिसाब से स्लीप डिसऑर्डर्स और पैरों से संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए हफ्ते के अंत का समय अच्छा दिख रहा है, आपका अपने माइंड पे कंट्रोल वापस आएगा और स्टडी में भी ओवरऑल अच्छा करेंगे। IT से जुड़ी कोई स्टडी करते हैं तो अच्छा समय है। सर्वाष्टक के हिसाब से छठा स्थान बहुत स्ट्रांग है, पैसे के लेन देन को लेकर थोड़े से परेशान हो सकते हैं। आपके लिए उपाय यह है कि आपको कृष्ण चालीसा का दो बार पाठ करना है सोमवार को और कृष्णाष्टकम एक बार सुनना है, और यदि हो सके तो कृष्ण जी का ध्यान करके उनको मिश्री और मक्खन का भोग लगाना है। अब चलते हैं Gemini यानी कि मिथुन की तरफ। 21 तारीख की सुबह चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से पांचवें स्थान में यानी कि तुला में आके बैठ जाएंगे और 23 तारीख की सुबह करीबन दस साढ़े दस तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से पांचवें घर में। अच्छा होता है पांचवें घर में आना चंद्रमा का। एक तो आपके धन भाव के स्वामी हैं और एक और लक्ष्मी स्थान में जा रहे हैं यानी कि त्रिकोण स्थान में, तो पैसे से संबंधित कोई आपका काम अटक रहा था वो पूरा हो सकता है। और क्योंकि लग्न के स्वामी यानी कि बुध से दसवें में है तो कार्य क्षेत्र के लिए भी अच्छा समय रहेगा। कार्य क्षेत्र से, बिजनेस से, पैसे से संबंधित कोई अच्छी न्यूज़ आपके लिए आ सकती है।
आपका अपने थॉट्स पर बहुत अच्छा कंट्रोल रहेगा और काफ़ी क्रिएटिव भी रहेंगे और इस क्रिएटिविटी का यदि आपने उपयोग किया तो अपने लिए कुछ अच्छा भी हासिल कर पाएंगे। बृहस्पति जी की दृष्टि रहेगी भाग्य स्थान से, यानी कि भाग्य साथ देगा, और शनि देव की भी दृष्टि रहेगी आठवें स्थान से। अब शनिदेव आपके लिए भाग्य स्थान के स्वामी हैं, तो उनकी दृष्टि साफ बता रही है कि भाग्य का संपूर्ण साथ आपको मिलेगा हफ्ते की शुरुआत में। लेकिन क्योंकि शनिदेव आठवें घर में है तो थोड़ा सा आप विचलित रह सकते हैं डिसीजन को लेकर। यदि आपको कोई डिसीजन लेना हो, डिसीजन मेकिंग कैपेबिलिटी आपकी थोड़ी सी टेस्ट हो सकती है इस समय में, क्योंकि एक तो शनिदेव आठवें घर में है, दूसरा उनकी दृष्टि चंद्रमा पर विषयोग भी बनाएगी। तो वैसे तो सब कुछ अच्छा है, लेकिन यदि आपको कोई निर्णय लेना पड़े तो वहां पर आप थोड़ा सा परेशान हो जाएंगे। तो यदि ऐसी कोई सिचुएशन आती है जहां पे आपको निर्णय लेना ही है तो किसी से कंसल्ट कर लीजिए, थोड़ा सूझबूझ के ही आपको वो काम, वो निर्णय लेना है। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि आपका पैसे से संबंधित कोई काम यदि रुका हुआ था तो वो वहाँ से अचानक से कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है। लग्न कुंडली से भी यही ये चीज़ पता चल रही है और नवामसा एक तरह से इस चीज़ को कंफर्म कर रही है। तो पैसे के हिसाब से तो आपका जो हफ्ते का शुरुआती समय है ये अच्छा दिख रहा है। दशांशा के हिसाब से जॉब चेंज करना चाहते हैं तो ये जो समय है हफ्ते के शुरुआती समय, ये बहुत अच्छा है। आपको कोई नया जॉब ऑफर मिल सकता है और चीज़ें पॉजिटिव डायरेक्शन में बढ़ सकती है। लव लाइफ की बात करें तो अच्छा समय दिख रहा है, रो, रोमांटिक समय एक दूसरे के साथ व्यतीत कर पाएंगे और कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ भी सब कुछ अच्छा दिख रहा है, फिजिकल कंपैटिबिलिटी हो, मेंटल कंपैटिबिलिटी हो, सब कुछ अच्छा दिख रहा है। तो वैवाहिक जीवन और लव लाइफ दोनों ही हफ्ते की शुरुआत में अच्छी दिख रही है। सेहत के हिसाब से आपको कोई स्किन डिसऑर्डर्स या फिर कान से संबंधित या फिर गले से संबंधित रोग आपको तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, अच्छा योग बन रहा है आपके लिए। स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी पॉजिटिव समय है, कोई ना कोई पॉजिटिव न्यूज़ आपको अवश्य मिलेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से चौथा स्थान बहुत स्ट्रांग है। घर से संबंधित या प्रॉपर्टी से संबंधित कोई अच्छी न्यूज़ आपको मिल सकती है। तेईस तारीख के सुबह करीब साढ़े दस बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से छठे स्थान में आ जाएंगे, यानी कि वृश्चिक में, और पच्चीस तारीख के दिन के करीब बारह साढ़े बारह बजे तक यहीं पे रहेंगे। अब चंद्रमा नीच के हो रहे हैं और केतु के साथ हैं, राहु के साथ, राहु केतु के प्रभाव में रहेंगे।
अब राहु केतु का प्रभाव तो चंद्रमा को दूषित करता है, लेकिन छठे स्थान में आकर नीच का होना ये कभी-कभी बहुत अच्छा रिजल्ट दे देता है। त्रिक स्थान क्या कहिए, जो तीन पाप स्थान है छः आठ बारह, यहाँ पर नीच के ग्रह कभी-कभी बहुत अच्छा रिजल्ट देते हैं। तो यहाँ पे चंद्रमा नीच के हो रहे हैं तो अनएक्सपेक्टेड कोई अच्छी न्यूज़ आपको मिल सकती है, कोई ऐसा काम बन सकता है जिसके बारे में आप उम्मीद ही छोड़ चुके थे। तो केतु का प्रभाव रहेगा, मतलब कि थोड़े से दूषित रहेंगे चंद्रमा, थोड़ा सा आप नेगेटिव फील कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि इस घर में आकर नीच के हो रहे हैं तो मैं यही कहूँगा कुछ ना कुछ पॉजिटिव आपको दे के जाएंगे। लेकिन क्योंकि इस समय आपके लग्न के स्वामी और चंद्रमा दोनों ही पाप स्थान में हैं तो अपनी सेहत का आपको ध्यान देना है। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि ज़्यादा किसी पे भरोसा मत कीजिएगा, वरना आपको विश्वासघात मिल सकता है। दशांशा के हिसाब से रिसर्च से जुड़ा कुछ भी आपका काम है या फिर इंश्योरेंस से जुड़ा कुछ भी काम है तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा फिजिकल कंपैटिबिलिटी पे काम कीजिए, एक दूसरे के डिज़ायर्स को जानने की कोशिश कीजिए। वैवाहिक जीवन की बात करें तो थोड़ा सा रोमांस, थोड़ा सा लव और इंट्रोड्यूस कीजिए अपने वैवाहिक जीवन में, क्योंकि इन चीज़ों की थोड़ी सी कमी अभी दिख रही है। सेहत की बात करूं तो आपको कोई इन्फेक्शन कैच कर सकता है और पेट से संबंधित रोग बहुत तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा है, लेकिन एग्रेसिव रहेंगे आप, एग्रेसिव रहेंगे, फ्रस्ट्रेट रहेंगे, जिसका इम्पैक्ट, नेगेटिव इम्पैक्ट आपकी स्टडी पर पड़ सकता है। सर्वाष्टक के हिसाब से चौथा स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है और अति स्ट्रांग है, चालीस से ज़्यादा बिंदु मिले हुए हैं। प्रॉपर्टी संबंधित कुछ लाभ हो सकता है और कोई गाड़ी बहुत समय से खरीदना चाह रहे थे, बात नहीं बन रही थी, कोई भी व्हीकल, तो ये समय आपके लिए अच्छा है। इस समय में थोड़ा सा ट्राई करेंगे तो चीज़ें आपके फेवर में जा सकती हैं। पच्चीस तारीख दिन के करीब बारह साढ़े बारह बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके धनु में आ जाएंगे आपके लग्न से सातवें स्थान में, और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा सातवें घर में न्यूट्रल रहते हैं, ना ज़्यादा अच्छा ना ज़्यादा बुरा। यहाँ पर अच्छी चीज़ है कि मंगल के साथ युति चंद्र मंगल योग बना रहा है, जो पैसे के लिए बहुत अच्छा है। तो यदि आप बिजनेस करते हैं तो ये समय बहुत अच्छा है, इसका लाभ उठाइएगा। लेकिन क्योंकि बारहवें घर के स्वामी शुक्र हैं तो खर्चे भी आपके बढ़ेंगे। खर्चे थोड़े से अनियंत्रित हो सकते हैं, ज़्यादा हो सकते हैं, कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, इस तरह के खर्चे आपके हो सकते हैं। लेकिन बिजनेस के लिए ये जो हफ्ते का अंतिम समय है ये बहुत ज़्यादा अच्छा दिख रहा है।
अपनी सेहत का आपको अभी भी ख्याल रखना है, क्योंकि लग्न के स्वामी से दोबारा स्थिति में है और लग्न के स्वामी अभी भी आठवें घर में ही रहेंगे, तो अपनी सेहत का आपको भरपूर ख्याल रखना है। ज़्यादा एग्जॉस्ट मत करना अपने आप को मेंटली और फिजिकली, वरना कुछ ज़्यादा प्रभाव आपकी सेहत पर पड़ सकता है। नवामसा के हिसाब से ओवर एनालाइज मत कीजिएगा चीज़ों को, ओवर थिंकिंग से आपको पूरी तरह से बचना है। दशांशा कुंडली यह बता रही है गवर्नमेंट जॉब करते हैं, गवर्नमेंट से संबंधित कुछ भी काम करते हैं तो समय अच्छा रहेगा। लव लाइफ की बात करें तो ऐसा दिख रहा है कि प्यार को छोड़कर सब कुछ है रिलेशनशिप में, सारी बातें करते हैं लेकिन प्यार पर, रोमांस पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं है। तो थोड़ा सा प्यार और लेके आइए अपने दोनों के बीच में, क्योंकि आपने जब भी रिलेशनशिप स्टार्ट किया होगा तो शायद प्यार के साथ ही किया होगा, लेकिन अभी उसकी थोड़ी कमी हो गई है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो थोड़ा टाइम एक दूसरे के साथ स्पेंड करने की कोशिश कीजिएगा। वीकेंड का समय होगा, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि शायद आप एक दूसरे को समय नहीं दे पा रहे, तो थोड़ा सा क्वालिटी टाइम एक दूसरे के साथ स्पेंड कीजिएगा। सेहत के हिसाब से लोअर बॉडी में काफ़ी पेन रहेगा और लोअर बॉडी से संबंधित कोई प्रॉब्लम हो सकती है और थोड़े से रक्त विकार भी तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, कॉन्फिडेंस वापस आएगा, कॉन्फिडेंट फील करेंगे। गवर्नमेंट संबंधित एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अच्छा समय है और कला से जुड़ी कोई पढ़ाई करते हैं तो भी अच्छा समय है। सर्वाष्टक के हिसाब से पांचवा स्थान बहुत स्ट्रांग है, शेयर मार्केट से लाभ हो सकता है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको भैरव चालीसा का तीन बार पाठ करना है और भैरव जी का ध्यान करते हुए दो तिल के तेल के दिए उनको अर्पण करने। चलते हैं cancer यानी कि कर्क की तरफ। 21 फरवरी की सुबह चंद्रमा Libra में प्रवेश करेंगे और 23 तारीख के सुबह के करीब दस साढ़े दस तक यहीं पे रहेंगे, आपके लग्न से चौथे घर में। चौथे घर में आना चंद्रमा का वैसे अच्छा ही होता है, क्योंकि आपके लग्न के स्वामी हैं और चौथे में आ रहे हैं तो राजयोग बन रहा है। करियर के लिए अच्छा समय रहेगा क्योंकि दसवें घर को देखेंगे। लेकिन जैसा मैं हर बार बताता हूँ, चौथे घर में चंद्रमा पर कारको भावनाशा या दोष लगता है। आपकी मानसिक सेहत, आपकी माता जी की सेहत थोड़ी सी बिगड़ सकती है। बृहस्पति की दृष्टि रहेगी जो कि आपके भाग्य स्थान के स्वामी है, ये चीज़ों को बहुत हद तक संभाल लेंगे। और लेकिन थोड़ी प्रॉब्लमेटिक चीज़ और है कि शनिदेव की दृष्टि भी रहेगी, तो आपको अपनी मानसिक सेहत का, आपकी माता जी की सेहत का ख्याल रखना है, क्योंकि शनिदेव की दृष्टि विषयोग बनाएगी तो इमोशनली थोड़ा सा आप लो फील कर सकते हैं। सब कुछ अच्छा होते हुए भी अचानक से थोड़ी एंग्जाइटी, थोड़ा शॉर्ट टर्म डिप्रेशन, ये सब चीज़ें आप फेस कर सकते हैं।
लेकिन क्योंकि खुद लग्न के स्वामी हैं और राजयोग बना रहे हैं तो थोड़ा सा स्ट्रेंथ आपके चंद्रमा में रहेगा, तो इतना कुछ नेगेटिव इफेक्ट भी नहीं दिख रहा। नवामसा के हिसाब से लोगों से थोड़ा दूर रहना चाहेंगे, अपने आप में ज़्यादा खोए रहेंगे और लोगों से ज़्यादा कनेक्ट नहीं कर पाएंगे, ना ही उन, आपका उनसे ज़्यादा बातचीत करने का दिल करेगा। दशांशा के हिसाब से रिसर्च से जुड़ा या फिर कंप्यूटर लैंग्वेज से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा और एक दूसरे को जानने की कोशिश कीजिए, भले ही जो लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में हो या अभी अभी रिलेशनशिप में आए हैं, थोड़ा एक दूसरे को और जानने को आपको प्रयास करना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यदि आपके लाइफ पार्टनर आपसे थोड़ा अफेक्शन चाहते हैं और आपकी साइड से थोड़ा इग्नोरेंस हो रहा है तो ये चीज़ आगे जाकर काफ़ी महंगी पड़ सकती है। थोड़ा सा उनके साथ टाइम स्पेंड कीजिए और उनकी भावनाओं का भी, उनकी संवेदनाओं का भी ख्याल रखिए। सेहत के हिसाब से लिवर संबंधित रोग तंग करेंगे और लोअर बैक में दर्द रह सकती है। स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी अच्छा समय है, स्पेशली जो बैंकिंग से जुड़े एग्जाम्स दे रहे हैं या फाइनेंस से जुड़ी स्टडीज़ करते हैं तो अच्छा समय है। सर्वाष्टक बता रहा है कि तीसरा स्थान बहुत स्ट्रांग है, यात्रा करनी पड़ सकती है जो थोड़ा सा आपके शेड्यूल को बिगाड़ देगी। तेईस तारीख सुबह के करीब साढ़े दस बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके Scorpio में आ जाएंगे, यानी कि वृश्चिक में, आपके लग्न से पांचवें घर में। और 25 तारीख के सुबह करीबन साढ़े बारह बजे तक, दिन के करीबन साढ़े बारह बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से पांचवें घर में। पांचवें घर में चंद्रमा वैसे अच्छे होते हैं, लेकिन यहाँ पे नीच के हैं, केतु के साथ हैं, राहु केतु का प्रभाव है, तो थोड़ा सा मानसिक स्थिति डामाडोल रह सकती है, थोड़ा सा विचलित रह सकते हैं, ओवर थिंकिंग करेंगे, नेगेटिव थिंकिंग करेंगे, तो मानसिक तौर पर थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। कोई भी रिस्क मत लीजिएगा बिजनेस करते हैं तो, स्पेशली यदि शेयर मार्केट से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो, तो आपको बिल्कुल रिस्क नहीं लेना। केतु के साथ यहाँ पे हैं तो आपके अपने बच्चों से संबंध भी थोड़े से बिगड़ सकते हैं, साथ ही में आपके बच्चों को कोई हेल्थ इशू भी हो सकता है। नवामसा की बात करें तो वो चीज़ बनी रहेगी कि लोगों से ज़्यादा आप कनेक्ट नहीं कर पाएंगे और वो थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा, बल्कि हफ्ते के बीच में अकेले रहना चाहेंगे, लोग आपसे बात करना चाहेंगे लेकिन आप थोड़ा सा उनको कोल्ड शोल्डर देंगे। इस पे थोड़ा काम कीजिएगा क्योंकि शायद ये चीज़ आपको काफ़ी मेंटली डिस्टर्ब कर दे। थोड़ा सोशल रहने की कोशिश आपको करनी चाहिए। दशांशा के हिसाब से किसी इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ जॉब करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो आपको लाभ होगा। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो भी लाभ होगा। लव लाइफ की बात करूं तो थोड़ा रोमांस, थोड़ा कंपैशन, पैशन, इन सब चीज़ों को इंट्रोड्यूस कीजिए, क्योंकि शायद इस समय इन सब चीज़ों की कमी है। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो ना ही आपको ज़्यादा फ्यूचर के बारे में सोचना है, ना ही पास्ट के बारे में। प्रेजेंट में रहने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। सेहत की बात करूं तो चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे, चेस्ट इन्फेक्शन भी आपको हो सकता है। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, जो कला से संबंधित कोई पढ़ाई करते हैं, नॉन टेक्निकल स्टडीज़ करते हैं, उनके लिए अच्छा समय रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से तीसरा स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है। अपनी हॉबीज़ पे थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। 25 तारीख के दिन के करीबन बारह साढ़े बारह बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके धनु में आ जाएंगे आपके लग्न से छठे घर में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पे रहेंगे। छठे घर में चंद्रमा विचलित रहते हैं, लेकिन यहाँ पर आपके लिए जो योग कारक ग्रह हैं मंगल, उनके साथ होंगे, ये अच्छा है। उनके साथ मिलके चंद्र मंगल योग बनाएंगे, ये भी अच्छा है। और यहाँ पे लाभ स्थान के स्वामी शुक्र भी हैं, ये और अच्छा है। तो ये समय आपके लिए जितना बुरा दिख रहा था उतना बुरा नहीं होगा, कुछ ना कुछ आपके साथ अच्छा होगा पैसे से संबंधित, लेकिन साथ ही में आपको थोड़ा लालच भी आ सकता है, उस लालच के कारण अपना नुकसान करा बैठेंगे। नवामसा के हिसाब से करियर पे काफ़ी फोकस रहेगा और करियर को आगे बढ़ाने पे हफ्ते के अंत में आप काफ़ी विचार करेंगे। दशांशा कुंडली यह बता रही है कि भाई बहनों से थोड़ा सा संबंध बिगड़ सकता है यदि आप उनके साथ बिजनेस करते हैं तो। बिजनेस करते हैं अपने भाई बहनों से के साथ मिलके, तो यहाँ पे उनके साथ मतभेद हो सकते हैं पैसों को लेकर या विचारों को लेकर। और जो लोग जॉब करते हैं बाहर से संबंधित, उनके लिए ये समय अच्छा रहेगा। सेहत की बात करूं तो लोअर बैक में दर्द बना रहेगा, लोअर बैक से संबंधित प्रॉब्लम बनी रहेगी और गले से संबंधित रोग भी आपको तंग करेंगे। लव लाइफ की बात करें तो यहाँ पर थोड़ा सा अपने इमोशंस को व्यक्त करने की आपको कोशिश करनी पड़ेगी अपने पार्टनर के सामने, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि मन में बहुत कुछ चल रहा है लेकिन कह नहीं पा रहे। वैवाहिक जीवन की बात करें तो थोड़ा विश्वास की कमी दिख रही है इस समय। विश्वास पे थोड़ा काम कीजिएगा, क्योंकि यदि विश्वास कम हो गया तो प्रॉब्लम्स बढ़ेंगी। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, भाग्य का साथ मिलेगा और सब कुछ अच्छा दिख रहा है आपके लिए हफ्ते के अंत में। सर्वाष्टक के हिसाब से चौथा स्थान बहुत स्ट्रांग रहेगा, घर के किसी सदस्य को धन लाभ हो सकता है। उपाय है आपके लिए, आपको महामृत्युंजय का 108 बार जाप करना है और शिवलिंग का गंगा जल से अभिषेक करना है। अब चलते हैं Leo यानी कि सिंह की तरफ। आपके लिए 21 तारीख की सुबह चंद्रमा राशि परिवर्तन करके तीसरे स्थान में आ जाएंगे यानी कि Libra में, और 23 तारीख की सुबह करीबन साढ़े दस बजे तक यहीं पे रहेंगे।
आपके लग्न से तीसरे स्थान में। तीसरे स्थान में चंद्रमा का आना अच्छा होता है। लग्न के स्वामी से नवे में है, बृहस्पति की दृष्टि है, ये बहुत अच्छा है, क्योंकि बृहस्पति आपके लिए बहुत शुभ ग्रह है। भले ही आपके लिए छठे भाव के स्वामी हो, लेकिन आपके लग्न के स्वामी से मैत्री है, मैत्रिक संबंध है, तो आपके लिए यूजुअली शुभ फल ही देते हैं। तो उनकी दृष्टि रहेगी चंद्रमा पर, जो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और लग्न के स्वामी से जैसा मैंने बताया कि नवे घर में है, तो भाग्य का साथ भी आपको संपूर्ण मिलेगा। शनिदेव की दृष्टि थोड़ा सा आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। वैसे आप बिजनेस करते हैं तो अच्छा समय रहेगा, लेकिन थोड़े बिजनेस में खर्चे बढ़ सकते हैं जो आपको थोड़ा परेशान कर सकते हैं। ज़्यादा रिस्क मत लीजिएगा, लेकिन क्योंकि बृहस्पति जी की दृष्टि है चंद्रमा पर, तो ये बहुत हद तक चीज़ों को संभाल लेंगे। नवामसा के हिसाब से आपके व्यवहार में थोड़ा, थोड़ी क्रूरता, थोड़ी सीरियसनेस और वाणी में थोड़ी कड़वाहट रहेगी, जिसके कारण संबंधों में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। दशांशा के हिसाब से कॉरपोरेट सेक्टर से जुड़ा कुछ काम करते हैं, कानूनी संबंधित कुछ भी काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करूं तो थोड़ा विश्वास की कमी दिख रही है इस समय, विश्वास पे काम कीजिएगा वरना आगे जाके प्रॉब्लम होगी। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो थोड़ा रोमांस, थोड़ा केयर, पैशन, इन सब चीज़ों को इंट्रोड्यूस करने की कोशिश कीजिएगा हफ्ते की शुरुआत में। सेहत की बात करूं तो नसों से संबंधित रोग और बॉडी पेन रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स दे रहे हैं उनके लिए समय अच्छा रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से छठा स्थान, सॉरी, सर्वाष्टक के हिसाब से दूसरा स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो धन से संबंधित आपको कोई अच्छी न्यूज़ हफ्ते की शुरुआत में मिल सकती है। तेईस तारीख सुबह करीब साढ़े दस बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके चौथे स्थान में आ जाएंगे और पच्चीस तारीख के दिन के करीब साढ़े बारह बजे तक यहीं पर रहेंगे। चौथे स्थान में वैसे चंद्रमा का आना अच्छा होता है, लेकिन कारको भावनाशाय दोष लगता है, मैं कई बार बता चुका हूँ। उससे ज़्यादा जो चीज़ चिंतित कर रही है वो है यहाँ पे चंद्रमा नीच के हो जाएंगे, केतु का प्रभाव रहेगा, राहु केतु एक्सेस में रहेंगे, ये आपके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। आपकी मानसिक सेहत पर बुरा असर पड़ सकता है और आपकी माताजी की सेहत भी बिगड़ सकती है, तो आपको दोनों का ही ख्याल रखना है। लग्न के स्वामी से दसवें में है तो कार्य क्षेत्र में भी ईगो क्लैशेस हो सकते हैं, थोड़ा आपको ध्यान देना पड़ेगा। नवामसा कुंडली यह बता रही है कि जैसा मैंने बताया था कि आपके व्यवहार में एक क्रूरता रहेगी, सीरियसनेस रहेगी, वो अभी भी कंटिन्यू होगा और थोड़े खर्चे भी आपके बढ़ेंगे। दशांशा के हिसाब से बैंकिंग संबंधित कुछ काम है, फाइनेंस संबंधित कुछ काम है तो फिर भी आपके लिए कुछ अच्छा हो सकता है। लव लाइफ की बात करें तो यदि रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो किसी से हेल्प मांगिए, किसी ऐसे इंसान से जिस पे आप दोनों ही ट्रस्ट करते हैं, उनको कहिए कि इंटरवीन करें और चीज़ों को थोड़ा पॉजिटिविटी की तरफ लेके जा, जाने की कोशिश करें। वैवाहिक जीवन की बात करें तो अपने इमोशंस पे थोड़ा और ट्रस्ट कीजिए। जो भी आपके इमोशंस हैं अपने लाइफ पार्टनर के प्रति, अच्छे बुरे, या उनको कुछ भी आप बात कहना चाहते हैं जिस चीज़ की कमी रह रही है आप दोनों के बीच में, वो चीज़ इस समय आप कह सकते हैं, क्योंकि आपके लाइफ पार्टनर उस चीज़ को बहुत अच्छी तरह से समझेंगे। सेहत की बात करूं तो गले से संबंधित रोग और लोअर बॉडी में पेन रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी अच्छा समय है। IT से जुड़ा या फिर किसी भी टेक्निकल फील्ड का से जुड़ा कुछ भी आप स्टडी करते हैं, समय अच्छा रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से दूसरा स्थान अत्यंत बलशाली है। आपको धन लाभ हो सकता है, आपके घर में भी किसी को धन लाभ हो सकता है। 25 तारीख दिन के साढ़े बारह बजे के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करके पांचवें स्थान में यानी कि धनु में आ जाएंगे और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे। पांचवें स्थान में चंद्रमा अच्छे रहते हैं। यहाँ पर आपके लिए जो ग्रह बहुत शुभ है यानी कि मंगल, उनके साथ होंगे। एक तरह के आपके योग कारक ग्रह हैं, भाग्य स्थान और चौथे स्थान के स्वामी हैं। साथ ही में चंद्र मंगल योग बनेगा और क्योंकि यहाँ पे दसवें घर के स्वामी शुक्र भी हैं तो ये भी बहुत अच्छा है। करियर से कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है, बिजनेस से अच्छी न्यूज़ आ सकती है, भाग्य का अत्यंत साथ मिलेगा। और क्योंकि ये सब कुछ एक लक्ष्मी स्थान में हो रहा है जो कि एक त्रिकोण स्थान भी है, तो हर तरफ से कुछ ना कुछ पॉजिटिव आपके लिए हो सकता है। हफ्ते का अंत आपके लिए अच्छा दिख रहा है और क्योंकि लग्न के स्वामी से भी चंद्रमा ग्यारहवें घर में रहेंगे तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छा है। बहुत पॉजिटिव रहेगा आपके लिए हफ्ते के अंत का समय। सर्वाष्टक की बात करूं तो थोड़े आप धार्मिक होते हुए दिख रहे हैं और धार्मिक चीज़ों में रुचि बढ़ेगी। किसी धार्मिक क्षेत्र पर जाने का मन बना सकते हैं। दशांशा के हिसाब से गवर्नमेंट संबंधित कुछ काम करते हैं या फिर शेयर मार्केट से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो आपको लाभ हो सकता है। लव लाइफ की बात करें तो यहाँ पे समय अच्छा दिख रहा है, स्टेबल समय रहेगा, बैलेंस समय रहेगा आप दोनों के बीच में। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो यहाँ भी सब कुछ अच्छा दिख रहा है, कंपैटिबिलिटी आप दोनों के बीच में बहुत अच्छी रहेगी। सेहत के हिसाब से घुटनों से संबंधित प्रॉब्लम, जोड़ों से संबंधित प्रॉब्लम तंग करेगी। स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा सा नेगेटिव समय दिख रहा है, थोड़े आप कंफ्यूज रहेंगे, विचलित रह सकते हैं मानसिक तौर पर, थोड़ा सा नेगेटिव समय है स्टूडेंट्स के लिए। सर्वाष्टक के हिसाब से तीसरा स्थान बहुत स्ट्रांग है, आपको हो सकता है यात्रा करनी पड़े जो आपके लिए बहुत शुभ रहेगी। उपाय है आपको शिव चालीसा और भैरव चालीसा का दो दो बार पाठ करना है सोमवार को। अब चलते हैं कन्या यानी कि Virgo की तरफ। आपके लिए 21 तारीख को चंद्रमा सुबह ही राशि परिवर्तन करेंगे और तुला में आ जाएंगे यानी कि आपके दूसरे घर में, और 23 तारीख की सुबह करीबन साढ़े दस बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके दूसरे घर में।
धन भाव में आना चंद्रमा का धन आगमन का सूचक होता है और आपके लिए तो ये और प्रबल हो जाता है क्योंकि चंद्रमा आपके लिए लाभ स्थान के स्वामी है। कन्या यानी कि Virgo के लिए एक बात समझ लीजिए, जब भी चंद्रमा आपके ग्यारहवें घर में होंगे या दूसरे घर में, आपके लिए धन संबंधित कुछ अच्छा होगा ही, क्योंकि लाभ स्थान के स्वामी का धन भाव में जाना धन योग है, धन भाव के स्वामी का लाभ स्थान में जाना बहुत अच्छा धन योग है। तो चंद्रमा इन दोनों घर में जब भी आते हैं आपके लिए कुछ धन से संबंधित अच्छा होने की संभावना बढ़ जाती है। लग्न के स्वामी से दसवें घर में है, यानी कि कार्य क्षेत्र से, बिजनेस से पैसा आ सकता है। बृहस्पति की दृष्टि रहेगी जो सातवें घर के स्वामी है, चौथे घर के स्वामी है, प्रॉपर्टी से लाभ हो सकता है, बिजनेस में तो लाभ आपको काफ़ी हो सकता है इस समय। और शनि देव की दृष्टि भी रहेगी, ये मिला जुला प्रभाव देगी। शेयर मार्केट से पैसा कमा सकते हैं, लेकिन क्योंकि शनिदेव आपके छठे भाव के भी स्वामी हैं तो आपका पैसा कहीं पे फंस भी सकता है और आपका अपने बच्चों से भी थोड़ा वैचारिक मतभेद हो सकता है और आपके बच्चों की सेहत भी थोड़ी इस समय बिगड़ सकती है। नवामसा के हिसाब से सेविंग्स पे काफ़ी फोकस रहेगा आपका, कैसे सेविंग्स को और बेटर करें, कैसे इन्वेस्ट करें जिससे आपको अच्छा रिटर्न मिल पाए, इन सब चीज़ों पे आपका ध्यान रहेगा। दशांशा कुंडली बता रही है कि बैंकिंग से जुड़ा, फाइनेंस से जुड़ा कुछ भी आपका काम है या फिर आ, कुछ भी ऐसा काम है जिसमें क्रिएटिविटी बहुत होती है या फिर सोशल मीडिया से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ के हिसाब से थोड़ा और सपोर्टिव बनिए अपने पार्टनर के प्रति। ऐसा दिख रहा है कि उनको आपका सपोर्ट और चाहिए, लेकिन आप उस समय में या तो उनको सपोर्ट बिल्कुल नहीं करते या आप होते ही नहीं हैं, तो थोड़ा सा और सपोर्टिव बनिए। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो यदि आप अपने लाइफ पार्टनर के लिए कुछ करना चाह रहे हैं बहुत समय से और सिर्फ सोचे ही जा रहे हैं, तो अब उस सोच को एक्शन में बदलने का समय आ गया है। सेहत के हिसाब से हार्मोनल डिसऑर्डर्स और हाई बीपी की प्रॉब्लम तंग करेगी। स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा सा विचलित करने वाला समय रहेगा, थोड़े आप मानसिक तौर पर परेशान रहेंगे, चिंतित रहेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से लग्न बहुत स्ट्रांग है, ये एक बहुत अच्छी चीज़ है आपके लिए, आपका कॉन्फिडेंस लेवल हाई रहेगा। तेईस तारीख सुबह के करीबन साढ़े दस बजे के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करके तीसरे स्थान में आ जाएंगे और 25 तारीख के दिन के साढ़े बारह बजे तक यहीं पे रहेंगे, यानी कि वृश्चिक में। अब तीसरे स्थान में नीच के हो रहे हैं तो इतना बुरा नहीं होगा।
तीन छः ग्यारह त्रिषड आय, ये जो तीन भाव होते हैं, यहाँ पर पाप ग्रह अच्छा रिजल्ट देते हैं और नीच के ग्रह भी अच्छा रिजल्ट देते हैं। अब पाप ग्रह तो नहीं है चंद्रमा, लेकिन क्योंकि चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जो पापी ग्रह के साथ बैठते हैं तो पापी अपने आप हो जाते हैं। बुध और चंद्रमा दो ऐसे ग्रह हैं जो शुभ ग्रह के साथ बैठते हैं तो शुभ बन जाते हैं, पाप ग्रह के साथ बैठते हैं तो पापी बन जाते हैं। अब यहाँ पे नीच के हो रहे हैं, केतु के साथ हैं, तो आपके लिए कुछ अच्छा देके जा सकते हैं, आपके रुके हुए काम बन सकते हैं, अपने दुश्मनों पे काफ़ी हावी रहेंगे आप, लेकिन यात्रा करते हैं तो बहुत संभल के करें। साथ ही में अपनी कम्युनिकेशन पे ध्यान दें, क्योंकि आपकी कटु वाणी के कारण थोड़ी सी आपका, आपके संबंधों में दरारें आ सकती है कई लोगों के साथ। लग्न के स्वामी से ग्यारहवें स्थान में होना बहुत अच्छा है और साथ ही में क्योंकि ये तीसरा स्थान है तो आप अपने हॉबीज से भी पार्ट टाइम इनकम अर्न कर सकते हैं। नवामसा के हिसाब से कहीं ना कहीं से तो आपको लाभ हो सकता है और बहुत ज़्यादा संभावित है कि प्रॉपर्टी से या फिर किसी घर के सदस्य की तरफ से आपको कुछ लाभ मिल सकता है। दशांशा कुंडली बता रही है कि यदि आप साइंस टेक्नोलॉजी से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो ये समय आपके लिए लाभकारी रहेगा। लव लाइफ की बात करूं तो थोड़ा अपने मन की सुने। यदि कंफ्यूज्ड हैं अपने रिलेशनशिप के स्टेटस को लेकर तो शायद अपने ऊपर, अपने मन के ऊपर थोड़ा विश्वास दिखाएंगे कि आपके मन, आपका मन आपसे क्या कहना चाह रहा है कि रिलेशनशिप किस ओर जा रहा है, तो आपके लिए चीज़ें काफ़ी क्लियर हो जाएंगी। थोड़ा सा एनालाइज कीजिए कि रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या है। यदि बहुत सारी प्रॉब्लम चल रही हैं, आए दिन लड़ाइयाँ हो रही हैं, तो आपको अब एक निर्णय लेना पड़ेगा कि भाई ये रिलेशनशिप आगे चल पाएगा या नहीं, क्या ये आपके लिए पॉजिटिव है या नहीं। इन चीज़ों पे आपको इस समय विचार करना पड़ेगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ पे चीज़ें ठीक ठाक है, लेकिन थोड़ा टाइम स्पेंड करने की कोशिश कीजिए अपने लाइफ पार्टनर के साथ। सेहत की बात करूं तो चेस्ट संबंधित रोग और आंखों से संबंधित रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा सा स्थिति में सुधार होगा, लेकिन अभी भी कॉन्फिडेंस की कमी रहेगी, निर्णय शक्ति आपकी कम रहेगी। सर्वाष्टक के हिसाब से दूसरा स्थान अत्यंत स्ट्रांग है और साथ ही में आपका लग्न भी स्ट्रांग है, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है। पैसा भी आएगा और आपकी फिजिकल सेहत भी अच्छी रहेगी।
25 तारीख दिन के करीबन साढ़े बारह बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और धनु में आ जाएंगे और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से चौथे घर में। चौथे घर में आना चंद्रमा का अच्छा होता है क्योंकि आपके लाभ स्थान के स्वामी हैं, तो आपके घर में कुछ पॉजिटिव हो सकता है, आपके घर के सदस्य को लाभ मिल सकता है। लेकिन कारको भावनाशय दोष रहेगा तो अपनी मानसिक सेहत का आपको ख्याल रखना है, अपने माता जी की सेहत का ख्याल रखना है। अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे बहुत अच्छा धन योग बन रहा है, यहाँ पे चंद्रमंगल योग बन रहा है, तो प्रॉपर्टी से संबंधित कोई पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है। प्रॉपर्टी का काम करते हैं तो लाभ होगा और प्रॉपर्टी का कोई काम अटक रहा था तो वो भी पूरा हो सकता है। अच्छा समय है पैसे के हिसाब से, लेकिन सेहत का आपको ध्यान रखना है, अपनी मानसिक सेहत का, अपने माता जी की सेहत का। लग्न के स्वामी से बारहवें में है, ये थोड़ा चिंताजनक हो सकता है। जैसा मैंने बताया आपको अपनी मानसिक सेहत का ख्याल रखना है, लेकिन क्योंकि लग्न के स्वामी से बारहवें में है तो आपको अपनी शारीरिक सेहत का भी थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा। एनर्जी कभी-कभी थोड़ी लो हो सकती है। नवामसा के हिसाब से अचानक से आपको कहीं से धन लाभ हो सकता है, क्योंकि मेन कुंडली में बहुत अच्छे योग बने हुए हैं, तो हो सकता है कहीं से अचानक से पैसा आ जाए। दशांशा कुंडली यह बता रही है कि जैसा मैं शुरू में बता चुका हूं कि रियल एस्टेट से जुड़ा, प्रॉपर्टी से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा अपने पार्टनर को अप्रिशिएट कीजिए, उनकी अच्छाइयों के लिए उनकी तारीफ कीजिए और प्रेजेंट में रहने की कोशिश कीजिए तो आपके लिए अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो सब कुछ अच्छा दिख रहा है, हर तरफ पॉजिटिविटी रहेगी और आपके अपने तरफ से ये प्रयास रहेंगे कि चीज़ें पॉजिटिव रहें। अच्छा समय है। सेहत की बात करें तो कोई इन्फेक्शन आपको कैच कर सकता है और कोई पुरानी डिजीज़, कोई पुराना रोग दोबारा आ सकता है। स्टूडेंट्स के लिए समय ठीक ठाक है, लेकिन थोड़ा एग्रेशन रहेगा आपके अंदर। सर्वाष्टक के हिसाब से दूसरा स्थान फिर से अत्यंत स्ट्रांग है आपके लिए। तो ये हफ्ता जैसे जैसे आगे बढ़ेगा, स्पेशली हफ्ते का अंतिम भाग, पैसे के हिसाब से आपको कोई बहुत अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको विष्णु जी का ध्यान करना है और हो सके तो विष्णु सहस्रनाम एक बार सुनना है, लेकिन यदि समय नहीं है विष्णु सहस्रनाम सुनने का तो विष्णु जी के कोई भी 108 नाम आप एक बार सुन सकते हैं, तो आपके लिए सब कुछ अच्छा रहेगा। चलते हैं Libra यानी कि तुला की तरफ। आपके लिए 21 तारीख को चंद्रमा आपके लग्न में ही आके स्थापित हो जाएंगे सुबह, और 23 तारीख के करीबन दस साढ़े दस बजे तक यहीं पे रहेंगे।
चंद्रमा आपके लिए दसवें घर के स्वामी है और जब लग्न में आते हैं तो एक राजयोग बनाते हैं। मैं पहले बता चुका हूँ, लग्न के स्वामी का दसवें में जाना, दसवें के स्वामी का लग्न में आना उच्च कोटि का राजयोग है। तो यही स्थिति हफ्ते की शुरुआत में रहेगी, राजयोग की स्थिति। आपके लिए सब कुछ पॉजिटिव दिख रहा है। बृहस्पति की दृष्टि रहेगी लग्न पर और चंद्रमा पर, ये बहुत अच्छा है। शनिदेव जो आपके लिए योग कारक हैं उनकी दृष्टि रहेगी, ये और भी अच्छा है। तो आपके लिए सब कुछ बहुत पॉजिटिव दिख रहा है हफ्ते की शुरुआत में। क्योंकि योग कारक ग्रह शनिदेव की दृष्टि है तो कई आपके रुके हुए काम भी बन सकते हैं हफ्ते की शुरुआत में। पॉजिटिव दिख रहा है आपके लिए हफ्ता, एटलीस्ट हफ्ते की शुरुआत। नवामसा देखें तो अच्छा समय है यहाँ पे भी, आ, अपने इमोशंस पर बहुत अच्छा कंट्रोल रहेगा और काफ़ी बैलेंस्ड रहेंगे आप हफ्ते की शुरुआत में। दशांशा के हिसाब से बिजनेस के लिए बहुत अच्छा समय है। बिजनेस में कुछ रुकावटें आ रही थी स्पेशली गवर्नमेंट की तरफ से, तो वो चीज़ें दूर हो सकती है। रिसर्च से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो आपको लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा ऑनेस्ट रहिएगा, यदि चीज़ों को छुपा रहे हैं तो इस समय शायद वो चीज़ें सामने आ जाए, तो जितना ऑनेस्ट रह सकते हैं अपने पार्टनर से उतना अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो विश्वास की कमी दिख रही है इस समय, थोड़ा विश्वास पे आपको कम, काम करना पड़ेगा और थोड़ा और कमिटेड रहना पड़ेगा अपने लाइफ पार्टनर के प्रति। सेहत की बात करूं तो कोई इन्फेक्शन आपको पकड़ सकता है और स्लीप डिसऑर्डर्स भी थोड़ा तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, स्पेशली जो गवर्नमेंट संबंधित एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय है। ओवरऑल स्टूडेंट्स के लिए ये समय पॉजिटिव रहेगा। सर्वाष्टक देखें तो बारहवां स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो खर्चे थोड़े बढ़ सकते हैं। तेईस तारीख सुबह साढ़े दस बजे के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करके दूसरे स्थान यानी कि वृश्चिक में आ जाएंगे और पच्चीस तारीख दिन के करीबन साढ़े बारह बजे तक यहीं पे रहेंगे। अब दूसरे स्थान में वैसे तो चंद्रमा का आना अच्छा होता है, लेकिन यहाँ पे नीच के हो रहे हैं, केतु के साथ हैं, राहु केतु का प्रभाव है, तो ये थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। पैसों का नुकसान हो सकता है, सेविंग्स पर बुरा असर पड़ सकता है। ये चीज़ थोड़ी सी आपके लिए नेगेटिव है। थोड़ा खर्चा कम करें और पैसा बचा के रखें तो अच्छा रहेगा। लग्न के स्वामी से भी बारहवें में है तो ये भी बता रहा है कि सेहत पर भी खर्चा हो सकता है और ओवरऑल आपका खर्चा थोड़ा सा बढ़ेगा इस समय में। नवामसा देखें तो थोड़ा आपका संबंधों में दरार आ सकती है किसी नज़दीकी के साथ, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। दशांशा के हिसाब से रिसर्च से जुड़ा, बैंकिंग से जुड़ा या फिर बाहर से संबंधित कुछ काम करते हैं तो आपको लाभ होगा, लेकिन बिजनेस करते हैं तो लॉस हो सकता है, खर्चे बढ़ सकते हैं। लव लाइफ के हिसाब से अपने पार्टनर के लिए कुछ स्पेशल करेंगे तो उनको अच्छा लगेगा और रिलेशनशिप में स्टेबिलिटी रहेगी। वैवाहिक जीवन की बात करें तो थोड़े अपने वाणी में सौम्यता रखिएगा, ऐसे बोलिएगा कि आपके पार्टनर को लगे कि आप उनकी केयर करते हैं, तो वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा जाएगा। सेहत की बात करें तो कोई इन्फेक्शन का डर बना रहेगा और पैरों से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। लो बीपी की प्रॉब्लम भी आपको तंग कर सकती है। कभी-कभी तुला राशि के जातकों को लो बीपी की प्रॉब्लम बहुत सताती है। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, जो टेक्निकल फील्ड से जुड़े कुछ पढ़ाई करते हैं उनके लिए समय अच्छा है। सर्वाष्टक के हिसाब से बारहवां स्थान बहुत स्ट्रांग है, आपके खर्चे बहुत बढ़ेंगे। कुंडली भी यही बता रही है और सर्वाष्टक में भी, क्योंकि बारहवां स्थान बहुत स्ट्रांग आ रहा है तो आपके खर्चे थोड़े अनियंत्रित हो सकते हैं। 25 फरवरी दिन के करीब साढ़े बारह बजे चंद्रमा फिर से राशि परिवर्तन करेंगे और तीसरे स्थान में आ जाएंगे, यानी कि धनु में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पे रहेंगे। चंद्रमा का तीसरे भाव में आना अच्छा होता है। कार्य क्षेत्र में काफ़ी एग्रेसिव रहेंगे आप, काफ़ी एक्टिव रहेंगे और आपके कोई भी दुश्मन हो वो आप पर हावी नहीं हो पाएगा, कोई भी आपको डोमिनेट नहीं कर पाएगा इस समय में। साथ ही में क्योंकि यहाँ पे शुक्र हैं जो कि आपके आठवें घर के स्वामी हैं, तो जॉब चेंज करने के बारे में सोच रहे थे तो आपके लिए ये समय अच्छा रहेगा। और यहाँ पे मंगल भी हैं जो सातवें घर के स्वामी हैं, तो बिजनेस में काफ़ी हद तक सुधार आ सकता है। मंगल धन भाव के स्वामी हैं और चंद्रमा के साथ मिलकर चंद्र मंगल योग बना रहे हैं, तो पैसे से संबंधित कोई अच्छी खबर आपको हफ्ते के अंत में ज़रूर मिलेगी। नवामसा की बात करें तो बिजनेस के लिए चीज़ें बहुत अच्छी दिख रही हैं, मतलब कि बिजनेस पे आपका बहुत फोकस रहेगा और अपनी सोशल इमेज भी आप बेटर करना चाहेंगे और उस पर आपका फोकस भी रहेगा। दशांशा के हिसाब से जॉब करते हैं या बिजनेस, करियर के लिए, बिजनेस के लिए हफ्ते के अंत का समय बहुत लाभकारी दिख रहा है। लव लाइफ की बात करें तो यदि आपके पार्टनर से कुछ गलती हो गई है और बातचीत बंद है तो थोड़ा सा बड़प्पन दिखाकर अपनी साइड से इनिशिएटिव लीजिए बातों को दोबारा स्टार्ट करने का और उनको माफ़ करके चीज़ों को भुला के आगे बढ़ने की कोशिश कीजिएगा। वैवाहिक जीवन में कोई फॉल्स कमिटमेंट नहीं करनी, कुछ झूठ नहीं बोलना, झूठे वादे नहीं देने, वरना प्रॉब्लम होगी। सेहत की बात करूं तो किडनी संबंधित रोग यदि है तो थोड़ी सी सेहत आपकी अचानक से बिगड़ सकती है। स्टूडेंट्स के लिए समय मिला जुला रहेगा, थोड़ा कॉन्फिडेंस की कमी रहेगी और थोड़ा कंफ्यूजन रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से लग्न बहुत स्ट्रांग है, ये आपके लिए बहुत अच्छा है। लग्न अत्यंत बलशाली है तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल अच्छा रहेगा और फिजिकल एनर्जी भी आपकी अच्छी रहेगी। उपाय आपका यह है कि आपको लक्ष्मी चालीसा और दुर्गा चालीसा का दो दो बार पाठ करना है सोमवार को। चलते हैं Scorpio यानी कि वृश्चिक की तरफ। आपके लिए 21 फरवरी की सुबह चंद्रमा राशि परिवर्तन करके Libra में आ जाएंगे यानी कि तुला में, और 23 फरवरी की सुबह करीबन साढ़े दस बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से बारहवें घर में। बारहवें घर में थोड़े विचलित रहते हैं चंद्रमा।
अच्छी चीज़ है कि बृहस्पति की दृष्टि रहेगी, ये काफ़ी हद तक चीज़ों को संभाल लेंगे और लग्न के स्वामी से भी ग्यारहवें घर में बैठे हैं तो ये भी बहुत हद तक अच्छा है। बाहर से संबंधित आपका कुछ भी लेन देन है, कुछ भी काम है तो आपको अचानक से लाभ हो सकता है। लेकिन शनिदेव की भी दृष्टि है, शनिदेव के आपके लग्न के स्वामी के साथ संबंध बहुत अच्छे नहीं हैं, तो यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। आपके अपने भाई बहनों से, दोस्तों से लड़ाई हो सकती है और आपके कम्युनिकेशन में भी थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। आप जो लोग लोगों को बोलेंगे वो उनको समझने में थोड़ी सी दिक्कत होगी और थोड़ा सा आपकी वाणी में कटुता भी रहेगी, ये भी थोड़ी प्रॉब्लम आपके लिए क्रिएट कर सकती है। जैसा मैंने बताया बृहस्पति जी की दृष्टि रहेगी, ये आपके लिए बहुत अच्छा है। एक तो बृहस्पति जी आपके लिए धनभाव के स्वामी हैं और पांचवें घर के स्वामी हैं, दोनों ही स्वामित्व अच्छे हैं, तो पैसे के हिसाब से कोई अच्छी न्यूज़ ज़रूर आएगी। लेकिन क्योंकि चंद्रमा खुद बारहवें घर में ही बैठे हैं तो आपका पैसा थोड़ा ज़्यादा खर्च भी हो सकता है। नवामसा की बात करें तो थोड़ा बच के रहेगा क्योंकि आपको थोड़ा बहुत धोखा मिल सकता है हफ्ते की शुरुआत में, तो अपने सेंसेस खुले रखिएगा। दशांशा के हिसाब से कॉर्पोरेट में काम करते हैं, बाहर से संबंधित काम करते हैं तो अच्छा समय है। लव लाइफ की बात करें तो अच्छा समय है, स्पिरिचुअल कनेक्शन होगा आप दोनों के बीच में, इमोशनल कनेक्शन रहेगा आप दोनों के बीच में। वैवाहिक जीवन की बात करें तो अट्रैक्शन बना रहेगा, एक दूसरे के प्रति डिजायरस फील करेंगे, फिजिकल कंपेटेबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। सेहत की बात करूं तो लोअर बॉडी में पेन रहेगा, हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा सा चिंताजनक समय है, थोड़े आप कंफ्यूज रहेंगे। सर्वाष्टक के हिसाब से लाभ स्थान बहुत स्ट्रांग है, ये अच्छा है, कुछ ना कुछ आपको लाभ जरूर मिलेगा हफ्ते की शुरुआत में। तेईस फरवरी सुबह साढ़े दस बजे के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करके लग्न में आ जाएंगे और पच्चीस तारीख दिन के करीबन साढ़े बारह बजे तक यहीं पर रहेंगे। लग्न में आना वैसे चंद्रमा का अच्छा होता है, लेकिन चंद्रमा जब भी आपके लग्न में आते हैं तो नीच के हो जाते हैं और इस चीज़ को थोड़ा और चिंताजनक बना रहा है केतु का यहाँ पे होना, राहु केतु का प्रभाव रहेगा। अब चंद्रमा आपके भाग्य के स्वामी है, देखिए विडंबना कितनी है, आपके भाग्य स्थान के स्वामी जब भी लग्न में आएंगे तो नीच के हो जाएंगे, तो यहाँ पे थोड़ी विपरीत परिस्थिति आपके लिए बन रही है। घर के बड़ों से थोड़ी लड़ाइयाँ हो सकती हैं, भाग्य का साथ कम मिलेगा, भाग्य पर ज़्यादा डिपेंडेंट मत रहिएगा। हफ्ते के बीच के समय में अपनी सेहत का भी आपको भरपूर ख्याल रखना है, मानसिक और शारीरिक दोनों सेहत का। नवामसा कुंडली बता रही है कि लंबी दूरी की यदि यात्रा करनी है तो थोड़ा संभल के रहिएगा।
और दशांशा के हिसाब से करियर में मैनेजमेंट से, बॉसेस से थोड़े से ईगो क्लैशेस हो सकते हैं। लव लाइफ की बात करें तो अपने प्यार को एक्सप्रेस कीजिएगा। यदि रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते हैं तो भी, और यदि ऑलरेडी रिलेशनशिप में है तो भी अपनी फीलिंग्स को थोड़ा आपने एक्सप्रेस करना है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो समय अच्छा है। वह दंपत्ति जो शिशु के लिए ट्राई करना चाहते हैं, फैमिली प्लानिंग करना चाहते हैं, उनके लिए समय अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से लोअर बॉडी में पेन बना रहेगा और साथ ही में आपको स्लीप डिसऑर्डर्स भी तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए ये समय थोड़ा अनिश्चितता भरा रहेगा, आपको, आपके लिए चीज़ें थोड़ी निश्चित नहीं रहेंगी, स्टेबिलिटी की कमी दिख रही है। सर्वाष्टक के हिसाब से लाभ स्थान अत्यंत स्ट्रांग है, यानी कि कहीं ना कहीं से पैसा आ सकता है या कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है। 25 तारीख दिन के करीब साढ़े बारह बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके दूसरे स्थान में आ जाएंगे और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे धनु राशि में। धन स्थान है, चंद्रमा का धन स्थान में आना धन आगमन का सूचक होता है, तो यह आपके लिए अच्छा है। क्योंकि चंद्रमा भाग्य स्थान के स्वामी है तो भाग्य का साथ मिलेगा पैसा अर्जित करने के लिए। चंद्रमंगल योग बन रहा है, पैसे के लिए अच्छा है। लग्न के स्वामी के साथ योग बन रहा है, ये भी बहुत अच्छा है। तो हफ्ते का अंत आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। बिजनेस करते हो तो और भी अच्छा है, और बाहर से संबंधित बिजनेस है तो अत्यंत शुभ है आपके लिए, बहुत पैसा आ सकता है। हफ्ते का अंत आपके लिए अच्छा दिख रहा है। नवामसा देखें तो ओवर थिंकिंग से बचिएगा और थोड़ा एग्रेशन कम रखिएगा। दशांशा के हिसाब से बैंकिंग, फाइनेंस, IT से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो जितना सिंपल रहेंगे और चीज़ों को जितना सिंपल रखेंगे और छोटी-छोटी चीज़ों में खुशियां ढूंढेंगे तो अच्छा रहेगा। वैवाहिक जीवन की बात करें तो टाइम स्पेंड करने की कोशिश कीजिए अपने लाइफ पार्टनर के साथ, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि आप और चीज़ों को ज़्यादा प्रायोरिटी दे रहे हैं, उनका साथ आप कम निभा रहे हैं। सेहत के हिसाब से चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे और थायराइड संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, हफ्ते का अंत आपके लिए अच्छा दिख रहा है। सर्वाष्टक के हिसाब से बारहवां स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो थोड़े खर्चे आपके बढ़ सकते हैं हफ्ते के अंत में। उपाय यह है, आपको सोमवार को हनुमान जी को लड्डुओं का भोग लगाना है और हनुमान बाहुक का दो बार पाठ करना है। चलते हैं Sagittarius यानी कि धनु की तरफ। आपके लिए 21 तारीख की सुबह चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके 11वें घर यानी कि तुला में आ जाएंगे और 23 तारीख सुबह करीबन साढ़े दस बजे तक यहीं पे रहेंगे आपके लग्न से 11वें घर में। 11वें घर में चंद्रमा का आना अत्यंत शुभ होता है, लाभ स्थान है, तो यहाँ पे चंद्रमा का आना अच्छा रहेगा। ऊपर से आपके आठवें घर के स्वामी है तो अचानक से लाभ हो सकता है, अकस्मात लाभ हो सकता है।
लग्न के स्वामी की नवी दृष्टि यानी कि बृहस्पति जी की नवी दृष्टि पड़ रही है, ये बहुत अच्छा है। लग्न के स्वामी हमेशा प्रोटेक्शन देते हैं और ऊपर से वो बृहस्पति हैं और ऊपर से उनकी नवी दृष्टि यानी कि भाग्य का संपूर्ण साथ मिलेगा, लाभ भी मिल रहा है, भाग्य भी मिल रहा है, और क्या चाहिए। आपके लिए हफ्ते का जो शुरुआती समय है अच्छा दिख रहा है। शनिदेव की दृष्टि रहेगी जो आपके लिए धन भाव के स्वामी हैं। वैसे जब भी शनिदेव की चंद्रमा पर दृष्टि पड़ती है तो विषयोग बनता है, लेकिन क्योंकि चंद्रमा आपके लिए धन भाव के स्वामी हैं तो ये धन तो देके जाएंगे लेकिन अपना कारकत्व भी निभाएंगे। तो ज़्यादा किसी पे विश्वास मत कीजिएगा, स्पेशली पैसों को लेकर। कोई आपका अपना आपसे पैसा मांगता है तो बहुत ज़्यादा संभावना है कि वो वापस कभी नहीं देगा या मुश्किल से देगा। तो थोड़ा इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। भाई बहनों से थोड़े मिसकम्युनिकेशन हो सकते हैं। ऐसा दिख रहा है कि क्योंकि मैं पिछले दो तीन हफ्ते से देख रहा हूँ कि हो सकता है धनु लग्न के जातकों का अपने भाई बहनों से कुछ मनमुटाव चल रहा हो। नवामसा के हिसाब से काफ़ी अथॉरिटेटिव रहना चाहेंगे अपनी लाइफ में, इसके कारण थोड़ा एग्रेशन भी आपके अंदर आ सकता है। दशांशा कुंडली बता रही है कि बिजनेस करते हैं या फिर फाइनेंस से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा अपने पार्टनर के प्रति सहानुभूति दिखाइएगा, उनका, उनकी ज़्यादा, उनको ज़्यादा क्रिटिसाइज मत कीजिएगा। छोटी-छोटी बातों पे यदि उनकी कमियां आपने निकालने लग, शुरू कर दी तो आपके रिलेशनशिप में बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो ऐसा दिख रहा है कि आपने अपने आसपास एक बाउंड्री बना ली है जिसके अंदर आप किसी और को तो क्या अपने लाइफ पार्टनर को भी आने नहीं दे रहे और इसके कारण ही आप दोनों के बीच में दूरी आ रही है। इस पे थोड़ा काम करना होगा। सेहत की बात करूं तो स्किन डिसऑर्डर्स और गले से संबंधित रोग और इंडाइजेशन की प्रॉब्लम तंग करेगी। स्टूडेंट्स के लिए मिला जुला समय है, तो कुछ अच्छी न्यूज़ भी आएगी और कोई बुरी न्यूज़ भी आपके लिए आ सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका कार्यस्थान बहुत स्ट्रांग है तो करियर में कुछ अच्छा हो सकता है। तेईस तारीख सुबह साढ़े दस बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके बारहवें घर में आ जाएंगे और पच्चीस तारीख दिन के करीब साढ़े बारह बजे तक यहीं पे रहेंगे, यानी कि वृश्चिक में। अब वृश्चिक में नीच के होते हैं चंद्रमा, मैं पहले भी बता चुका हूं, छः आठ बारह यहाँ पे नीच के ग्रह अच्छा फल देते हैं, लेकिन यदि वो पाप ग्रह हो तो और अच्छा देते हैं। लेकिन क्योंकि यहाँ पे चंद्रमा है वो सौम्य ग्रह है तो नीच के हो रहे हैं तो अच्छा प्रभाव भी रहेगा, बुरा प्रभाव भी रहेगा। क्योंकि विपरीत राजयोग बना रहे हैं चंद्रमा तो कई काम आपके जो अटक रहे थे वो बन सकते हैं, लेकिन आपका खर्चा ज़्यादा हो सकता है, सेहत आपकी अचानक से बिगड़ सकती है, इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है। बाहर से संबंधित आपका कुछ काम है तो उसमें थोड़ी रुकावटें आ सकती है। नवामसा के हिसाब से आप अपनी सेविंग्स को लेकर थोड़े से चिंतित रहेंगे, खर्चे को लेकर चिंतित रहेंगे। दशांशा कुंडली बता रही है कि कार्य क्षेत्र में किसी से थोड़ी सी झड़प, थोड़ा सा वाद विवाद हो सकता है। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा सा विचलित समय रहेगा, विश्वास की कमी रहेगी और ऐसा रहे, आपको लगेगा कि आपके जो पार्टनर हैं वो उनमें बहुत बचपना आ गया है और ये चीज़ शायद आपको थोड़ा तंग करेगी। वैवाहिक जीवन की बात करें तो अच्छा समय है, अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे एक दूसरे के साथ और वैवाहिक जीवन का संपूर्ण आनंद उठा पाएंगे। सेहत के हिसाब से लोअर बॉडी में पेन रहेगा, इन्फेक्शन तंग कर सकता है कोई और कोई पुराना रोग दोबारा आपको इस समय तंग कर सकता है। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, गवर्नमेंट संबंधित कुछ भी पढ़ रहे हैं, समय अच्छा है। सर्वाष्टक के हिसाब से कार्यस्थान बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है क्योंकि इतना बलशाली है तो हो सकता है थोड़े ईगो क्लैशेस हो जाएं आपके कार्यक्षेत्र में। 25 तारीख साढ़े बारह बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके लग्न में ही आ जाएंगे, यानी कि धनु में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पे रहेंगे। क्योंकि आपके आठवें घर के स्वामी है चंद्रमा, वैसे लग्न में आना अच्छा होता है चंद्रमा का, लेकिन आठवें घर के स्वामी है ये अच्छा नहीं है। थोड़ी अनिश्चितता आएगी जिंदगी में, संबंधों को लेकर, पैसे को लेकर, कई चीज़ों को लेकर फ्रस्ट्रेटेड थोड़े ज़्यादा रहेंगे। आपकी इच्छाएं जो रिसेंटली पूरी नहीं हो रही वो आपको काफ़ी फ्रस्ट्रेट कर देगी इस समय में, और पैसों को लेकर भी कोई प्रॉब्लम आपके साथ हो सकती है। नवामसा के हिसाब से एग्रेशन ज़्यादा दिख रहा है मुझे, और जैसा मैंने बताया हो सकता है आपकी इच्छाएं कुछ पूरी नहीं हो रही, वो आपको थोड़ा फ्रस्ट्रेट करेंगी। दशांशा के हिसाब से जल्दबाजी में कोई निर्णय मत लीजिएगा अपने कार्य क्षेत्र में, बिजनेस हो या जॉब, वरना भारी पड़ सकता है। लव लाइफ की बात करूं तो थोड़े खुले विचार से अपने पार्टनर को अप्रोच कीजिए और खुले मन से उनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे तो कई प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। वैवाहिक जीवन की बात करूं तो थोड़ा कमिटमेंट बढ़ाना पड़ेगा और फैमिली प्लानिंग के बारे में यदि सोच रहे थे तो उसके लिए सप्ताह का अंत अच्छा है। सेहत के हिसाब से पेट से संबंधित, हृदय संबंधित और इंटेस्टाइन से संबंधित कोई प्रॉब्लम तंग कर सकती है। स्टूडेंट्स के लिए ये समय ठीक ठाक है। जो स्टूडेंट्स देश से बाहर जाने का ट्राई कर रहे थे उनको कोई पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है। सर्वाष्टक के हिसाब से लाभ स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो कहीं ना कहीं से कोई अच्छी न्यूज़ आपके लिए अचानक से आ सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको काली चालीसा और भैरव चालीसा का दो दो बार पाठ करना है और ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करना। चलते हैं Capricorn यानी कि मकर की तरफ। आपके लिए 21 तारीख को चंद्रमा तुला में आ जाएंगे सुबह सुबह और आपके 10वें घर में रहेंगे और 23 तारीख के सुबह करीबन दस साढ़े दस तक यहीं पे रहेंगे। 10वें घर में चंद्रमा का आना अच्छा होता है आपके लिए। एक केंद्र के स्वामी है यानी कि 7वें घर के, उनका चौथे घर में आना और भी अच्छा है।
एक तरह का राजयोग ही बन रहा है, क्योंकि एक केंद्र का स्वामी जब दूसरे केंद्र में जाता है तो राजयोग बनता है। तो हफ्ते की शुरुआत अच्छी दिख रही है। धन भाव में बैठे बृहस्पति दृष्टि डालेंगे, यानी कि पैसा आएगा, और शनिदेव जो खुद लग्न के स्वामी है उनकी दृष्टि रहेगी, तो मतलब कि आपके लिए सब कुछ अच्छा है। लेकिन क्योंकि शनिदेव विषयोग बनाएंगे तो आपके थोड़े संबंधों में दरार आ सकती है कार्य क्षेत्र में, यानी कि प्रोफेशनल रिलेशंस थोड़े से अफेक्ट हो सकते हैं, लेकिन ओवरऑल पॉजिटिव समय दिख रहा है आपके लिए। नवामसा के हिसाब से लालच मत कीजिएगा, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि थोड़े से भ्रमित रहेंगे, वो आपकी कई चीज़ों पर नुकसान कर सकता है। दशांशा के हिसाब से बाहर से संबंधित काम करते हैं, IT से जुड़ा कुछ काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा समय अकेले व्यतीत कीजिएगा, अपने पार्टनर से थोड़ा दूर, थोड़ा अलग समय व्यतीत करेंगे तो अच्छा रहेगा। शायद आपको थोड़ा सा एक इंडिविजुअल टाइम चाहिए अपने लिए। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ पर सब कुछ ठीक दिख रहा है, थोड़े अपने साइड से आपको एफर्ट्स ज़्यादा डालने पड़ेंगे, जिससे वैवाहिक जीवन में जो भी कमी आ रही है वो पूरी हो जाए। थोड़ा सा आपको और एफर्ट्स डालने पड़ेंगे, एक्टिव रहना पड़ेगा, अपनी पार्टनर की, लाइफ पार्टनर की संवेदनाओं को और समझना पड़ेगा। सेहत की बात करूं तो आंखों से संबंधित रोग और उल्टा सीधा खाना खाने के कारण तबीयत बिगड़ेगी आपकी। स्टूडेंट्स के लिए मिला जुला सा समय रहेगा। थोड़ा वो वो स्टूडेंट्स जो घर से दूर रहकर पढ़ते हैं थोड़ा होम सिक फील करेंगे, जिसके कारण स्टडीज़ पे थोड़ा फोकस आपका कम रहेगा। सर्वाष्टक बता रहा है कि आपका भाग्य स्थान बहुत स्ट्रांग है, ये बहुत अच्छा है। भाग्य का साथ आपको हफ्ते की शुरुआत में ही मिलेगा। 23 फरवरी सुबह करीबन साढ़े दस बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करके आपके लाभ स्थान में आ जाएंगे, और यानी कि वृश्चिक में, और 25 तारीख सुबह के करीबन साढ़े बारह बजे तक यहीं पे रहेंगे। अब जैसा मैं बता चुका हूं कि लाभ स्थान में पाप ग्रह भी अच्छा फल देते हैं, नीच के ग्रह भी अच्छा फल देते हैं। पहले मैं कई बार बता चुका हूं, ये जो ग्यारहवां स्थान है ये लाभ स्थान है, त्रिषड आय है, तीन छः ग्यारह, तो ये यहाँ पर नीच के ग्रह भी बहुत अच्छा प्रभाव देते हैं। आपके लिए सब कुछ अच्छा रहेगा पैसे के हिसाब से, लेकिन लालच से बचिएगा। कोई बहुत ही लुभावनी डील यदि आ गई तो उससे बचिएगा। और ऐसा भी हो सकता है पैसा कमाने के लिए अपनी मॉरल वैल्यूज़ को भी आप भूल जाए, मतलब कि कुछ गलत करने के लिए भी आप राज़ी रहेंगे अत्यंत पैसा कमाने के लिए, जो आगे चल के आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। क्योंकि लग्न के स्वामी से भी ग्यारहवें में है, ये भी अच्छा है। लाभ की स्थिति उत्पन्न होगी, लेकिन लालच से बच के रहें।
आपके अपने घर के बड़ों से संबंध बिगड़ सकते हैं, नवांशा कुंडली यह बता रही है। और दशांशा के हिसाब से मीडिया से जुड़ा, इंटरनेट से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो लाभ होगा। लव लाइफ के हिसाब से अपने पार्टनर को कॉम्प्लीमेंट कीजिए, उनकी अच्छी चीज़ों के लिए अप्रिशिएट कीजिए, तो आपका आपका जो लव लाइफ है वो बहुत अच्छा जाएगा। वैवाहिक जीवन की बात करूँ तो यदि चीज़ें थोड़ी असंतुलित हैं तो उनको समय के साथ ठीक होने पर छोड़ दें, ज़्यादा प्रयास मत कीजिए। अभी कुछ ज़्यादा ही प्रयास करेंगे तो चीज़ें और बिगड़ जाएंगी। सेहत के हिसाब से चेस्ट संबंधित रोग और लोअर बैक में प्रॉब्लम रहेगी। स्टूडेंट्स के लिए अत्यंत अच्छा समय है, लेकिन जो टेक्निकल फील्ड में स्टडी करते हैं उनको थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। जो कला से संबंधित पढ़ाई करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय है। सर्वाष्टक के हिसाब से भाग्य स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है और अत्यंत स्ट्रांग है, तो भाग्य का साथ तो मिलेगा। थोड़ा दान पुण्य करेंगे तो आपके लिए उसका फल बहुत अच्छा रहेगा। 25 तारीख दिन के करीब साढ़े बारह बजे चंद्रमा फिर से राशि परिवर्तन करके आपके बारहवें स्थान में आ जाएंगे, यानी कि धनु में, और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे। बारहवें स्थान में थोड़े विचलित रहते हैं। बिजनेस करते हैं तो आपको अचानक से लॉस हो सकता है, खर्चे बढ़ सकते हैं, कोई बुरी न्यूज़ आ सकती है, आपकी सेहत थोड़ी सी बिगड़ सकती है, मानसिक एवं शारीरिक। तो थोड़ा सा इन चीज़ों का आपने ध्यान देना है। किसी पे ज़्यादा भरोसा मत कीजिएगा, स्पेशली जो लोग आपके नज़दीक हैं वो आपको धोखा दे सकते हैं। नवामसा कुंडली बता रही है कि जैसा मैंने हफ्ते के बीच में बताया कि घर के लोगों से या बड़ों से संबंध थोड़े बिगड़ सकते हैं, वो अभी भी बना रहेगा और घर में भी माहौल थोड़ा सा अजीब सा रहेगा, बातचीत लोगों में कम होगी। दशांशा कुंडली यह बता रही है कि आप ट्रैवल से जुड़ा, हॉस्पिटैलिटी से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं तो आपको लाभ हो सकता है। लव लाइफ की बात करूं तो यदि आपके पार्टनर आपको वैल्यू नहीं दे रहे, आपकी वैल्यू नहीं कर रहे, आपसे गलत तरह से बात कर रहे हैं पिछले कुछ समय से, तो ये समय है उनको कन्फ्रंट करने का, उनको बोलने का कि भाई ये चीज़ यदि आगे चली तो इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट रिलेशन पे हो सकता है। आपको अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट खुद अर्न करनी पड़ेगी और इसके लिए आपको अपने पार्टनर से बात करनी पड़ेगी। और वैवाहिक जीवन की बात करूं तो यहाँ पे समय अच्छा है और बहुत अच्छा टाइम स्पेंड कर पाएंगे आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ। बहुत अच्छा समय दिख रहा है वैवाहिक जोड़ों के लिए, वैवाहिक जीवन का संपूर्ण आनंद उठा पाएंगे। सेहत के हिसाब से स्किन डिसऑर्डर्स और लिवर संबंधित रोग तंग करेंगे। एसिडिटी की प्रॉब्लम थोड़ी ज़्यादा रहेगी। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा समय है, भाग्य का साथ मिलेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से दसवां स्थान बहुत स्ट्रांग है क्योंकि बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है तो मैं दो चीज़ें कह सकता हूँ। एक तो अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ बनेंगी, लेकिन थोड़े ईगो क्लैशेस भी आपके साथ हो सकते हैं आपके कार्य क्षेत्र में। आपका उपाय यह है कि आपको शनि चालीसा का तीन बार पाठ करना है और हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है सोमवार। चलते हैं Aquarius यानी कि कुंभ की तरफ। आपके लिए 21 तारीख को चंद्रमा Libra यानी कि तुला में प्रवेश कर जाएंगे आपके लग्न से नवे घर में, और 23 तारीख की सुबह करीबन साढ़े दस बजे तक यहीं पे रहेंगे। भाग्य स्थान में होंगे चंद्रमा तो भाग्य का साथ मिलेगा। बृहस्पति की दृष्टि रहेगी, बहुत अच्छा है। शनिदेव जो खुद लग्न के स्वामी हैं उनकी दृष्टि रहेगी, ये और भी अच्छा है। तो आपके लिए हफ्ते की शुरुआत अच्छी दिख रही है। बृहस्पति क्योंकि आपके लाभ स्थान के स्वामी है, धन भाव के स्वामी है, तो धन से संबंधित अच्छी न्यूज़ मिलेगी। और क्योंकि शनिदेव खुद लग्न के ही स्वामी है तो आपके कई रुके हुए काम बन सकते हैं और आपकी एनर्जी भी काफ़ी पॉजिटिव रहेगी। शनिदेव खुद विपरीत राजयोग भी बना रहे हैं और विपरीत राजयोग बनाते हुए जब दृष्टि डालेंगे चंद्रमा पर तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। नवामसा कुंडली बता रही है कि वैसे सब कुछ अच्छा है, लेकिन आपके व्यवहार में थोड़ा कड़वापन आ सकता है, जिसके कारण थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। दशांशा के हिसाब से कॉरपोरेट सेक्टर से जुड़ा या फिर ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं तो अच्छा होगा, अच्छा समय रहेगा, लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो यदि आपके पार्टनर से कुछ गलती हो गई है तो उनको एक बेनिफिट ऑफ डाउट दे सकते हैं आप कि हाँ भाई चलो जानबूझ के नहीं किया होगा, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि आप बहुत ही स्ट्रिक्ट हो गए उनके साथ, जिसके कारण कंपैटिबिलिटी इश्यूज आ रहे हैं। वैवाहिक जीवन की बात करें तो एक नया पर्सपेक्टिव देना पड़ेगा आपको अपने रिलेशनशिप को, अपनी वैवाहिक जीवन को कुछ नयापन लाना पड़ेगा। ऐसा दिख रहा है कि चीज़ें स्टेगनेट हो गई हैं, रुक गई हैं, कुछ नयापन लाइए। सेहत के हिसाब से नसों से संबंधित प्रॉब्लम और चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा और भाग्य का साथ मिलेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से आठवां स्थान बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि बाकी सब अच्छा है, बाकी सब योग अच्छे बन रहे हैं, तो मैं यही कहूँगा कि अकस्मात धन लाभ आपको हो सकता है। तेईस तारीख सुबह दस साढ़े दस बजे के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करके वृश्चिक में आ जाएंगे आपके लग्न से दसवें घर में, और पच्चीस तारीख के सुबह करीबन साढ़े बारह बजे तक यहीं पे रहेंगे। दसवें घर में चंद्रमा का आना अच्छा होता है। खुद चंद्रमा छठे घर के स्वामी हैं तो कंपटीशन तो रहेगा कार्य क्षेत्र में, लेकिन आप बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। लग्न के स्वामी से लाभ स्थान में है, ये भी अच्छा है, तो आपको कार्य क्षेत्र से लाभ होता हुआ भी दिख रहा है। हाँ, राहु केतु एक्सिस में आ गए हैं, नीच के हो गए हैं। अब नीच के चंद्रमा या कोई भी ग्रह दसवें घर में इतना बुरा नहीं होता, लेकिन क्योंकि राहु केतु में है, राहु केतु के प्रभाव में है, तो थोड़ा मिसकम्युनिकेशन हो सकता है। नवामसा की बात करें तो यहाँ पे सब कुछ ठीक दिख रहा है, लेकिन जैसा मैंने शुरू में बताया था कि थोड़ा सा आपके व्यवहार में कड़वापन या फिर कटुता रहेगी, सीरियसनेस रहेगी, इससे थोड़ा आपको बचना चाहिए। थोड़ा सौम्य सौम्यता लाने की कोशिश कीजिए अपने व्यवहार में। दशांशा के हिसाब से गवर्नमेंट से संबंधित कुछ भी काम है आपका तो लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा सपोर्ट कीजिए अपने पार्टनर को, उनकी डे टू डे एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होइए, क्योंकि ऐसा दिख रहा है कि वो थोड़ा अकेला फील कर रहे हैं। वैवाहिक जीवन की बात करें तो जैसा मैंने हफ्ते की शुरुआत में बताया था कि कुछ चेंज लाने की कोशिश आपको करनी है, वही अभी भी कहूँगा, कुछ नयापन लाने की कोशिश आपको करनी पड़ेगी। कुछ भी उस इसके बारे में सोचिए, विचार कीजिए कि क्या चेंज कर सकते हैं। सेहत के हिसाब से घुटनों से संबंधित रोग तंग करेंगे और रक्त विकार तंग करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, लेकिन थोड़ा एग्रेशन ज़्यादा रहेगा, इससे थोड़ा आपको बचना है। सर्वाष्टक बता रहा है कि आठवां स्थान अत्यंत बली है, तो यदि आपका पैसों से संबंधित कुछ काम अटक रहा था तो इस समय वो बन सकता है। 25 तारीख दिन के साढ़े बारह बजे के आसपास चंद्रमा राशि परिवर्तन करके धनु में आ जाएंगे आपके लग्न से ग्यारहवें स्थान में, और सप्ताह अंत तक यहीं पे रहेंगे। यहाँ पे मंगल होंगे, चंद्र मंगल योग बनेगा, पैसे के लिए अच्छा है। और क्योंकि मंगल आपके दसवें घर के भी स्वामी हैं तो बिजनेस से, कार्य क्षेत्र से पैसा आ सकता है। साथ ही में जो आपके लग्न के लिए योग कारक ग्रह हैं शुक्र, वो भी यहाँ पे होंगे, तो ये भी बहुत अच्छा है। कई बिगड़े हुए काम, कई रुके हुए काम आपके हफ्ते के अंत में बन सकते हैं। नवामसा कुंडली बता रही है कि आप काफ़ी प्रयासरत रहेंगे, काफ़ी एक्टिव रहेंगे हफ्ते के अंत में, और आपको यात्रा भी करनी पड़ सकती है जो आपके लिए शुभ रहेगी। दशांशा के हिसाब से IT से जुड़ा, कम्युनिकेशन से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं लाभ होगा। लव लाइफ की बात करें तो अपने पार्टनर को वो जैसे भी हैं वैसे एक्सेप्ट करना शुरू कर देंगे तो चीज़ें सिंपल हो जाएंगी। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ पे समय अच्छा दिख रहा है, कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी। सेहत के हिसाब से गले से संबंधित रोग तंग करेंगे और बॉडी में पेन रहेगा, बॉडी में एनर्जी भी थोड़ी कम रहेगी। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, भाग्य का साथ मिलेगा और चीज़ें पॉजिटिव दिख रही है। सर्वाष्टक के हिसाब से आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली है, यानी कि भाग्य का साथ आपको उस जगह पे मिलेगा जहां पे आप सोच नहीं रहे थे, तो अच्छा है आपके लिए समय। उपाय आपके लिए यह है कि आपको हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है और हनुमान जी का ध्यान करते हुए उन्हें किसी भी फल का भोग लगाना है सोमवार को। चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन की तरफ। 21 फरवरी सुबह को चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे और तुला में आ जाएंगे, और <clears throat> 23 फरवरी सुबह के करीबन साढ़े दस बजे तक चंद्रमा यहीं पे रहेंगे, यानी कि आपके लग्न से आठवें घर में। आठवें घर में चंद्रमा विचलित रहते हैं, अनकंफर्टेबल रहते हैं। तो हफ्ते की शुरुआत में थोड़ी मानसिक चिंताएं आपको घेर सकती है, मानसिक तनाव घेर सकता है। लेकिन बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ क्या है कि लग्न के स्वामी स्वमेव बृहस्पति, देवगुरु बृहस्पति, उनकी दृष्टि पड़ रही है, तो ये आपको प्रोटेक्शन देंगे। उसके साथ ही लाभ स्थान के स्वामी शनिदेव जो खुद लाभ स्थान में ही बैठे हैं, उनकी भी दृष्टि पड़ रही है, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा है। तो थोड़ा सा तनाव घेर सकता है, लेकिन क्योंकि एक तो जब भी बृहस्पति और शनि दोनों की दृष्टि या योग होता है तो चीज़ें अच्छी हो ही जाती हैं, चीज़ें आगे बढ़ती हैं। अब क्योंकि अष्टम में है चंद्रमा और दोनों की दृष्टि पड़ रही है, मतलब कि आपका कोई बहुत समय से रुका हुआ काम अचानक से बन सकता है। अच्छा समय है, थोड़ा मानसिक चिंताएं घेर सकती है। मैं यही कहूँगा कि ओवर थिंकिंग से बचें। नवांशा कुंडली बता रही है कि अपनी लाइफ को बहुत अच्छी तरह से मैनेज कर पाएंगे ढाई दिन, दो ढाई दिनों के लिए, और दशांशा के हिसाब से अचानक से आपको लाभ हो सकता है, तो इतना बुरा भी नहीं होगा चंद्रमा का आपके आठवें घर में प्रवेश। लव लाइफ की बात करें तो थोड़ा रिलैक्स रहिएगा, ज़्यादा हड़बड़ी मत कीजिएगा और अपनी इंटेंसिटी, एनर्जी सब कुछ थोड़ा नियंत्रित रखिएगा, क्योंकि हो सकता है आपकी पार्टनर की जो एनर्जी है वो मैच ना कर पाए। वैवाहिक जीवन अच्छा है, वैवाहिक जीवन का संपूर्ण आनंद उठा पाएंगे। फिजिकल कंपैटिबिलिटी बहुत अच्छी है, एक दूसरे के प्रति आकर्षित रहेंगे। सेहत के हिसाब से आपको आंखों से संबंधित रोग और हाई बीपी की प्रॉब्लम तंग करेगी, और कोई हार्मोनल डिसऑर्डर है, किसी ग्लैंड से संबंधित कोई प्रॉब्लम है, पिट्यूटरी ग्लैंड, थायराइड ग्लैंड, तो भी आपकी थोड़ी दिक्कत बढ़ सकती है। स्टूडेंट्स के लिए समय ठीक ठाक है, लेकिन कहीं पे आपका कोई काम अचानक से अटक सकता है और घर से जो हेल्प आप एक्सपेक्ट कर रहे थे शायद वो आपको मिलने में थोड़ी देर हो जाए या ना ही मिले। थोड़ा सा मिला जुला सा समय है स्टूडेंट्स के लिए। सर्वाष्टक की बात करें तो आपके लिए सातवां स्थान बहुत स्ट्रांग है, तो बिजनेस करते हैं तो आपके लिए समय अच्छा रहेगा, अचानक से लाभ हो सकता है क्योंकि उसके योग भी बन रहे हैं। तेईस फरवरी सुबह के करीबन साढ़े दस बजे चंद्रमा राशि परिवर्तन करेंगे, वृश्चिक में आ जाएंगे आपके लग्न से नाइन्थ हाउस में, और पच्चीस फरवरी के दिन के करीबन साढ़े बारह बजे तक यहीं पे रहेंगे। अब चंद्रमा का वैसे नवे घर में आना अच्छा होता है, लेकिन यहाँ पे नीच के हो रहे हैं तो थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है।
थोड़ा भाग्य का साथ कम मिलेगा, लेकिन चंद्रमा आपके त्रिकोण के स्वामी हैं। एक त्रिकोण के स्वामी का दूसरे त्रिकोण में जाना अपने आप में एक राजयोग बनता है। तो भाग्य का साथ थोड़ा भले ही कम मिले, लेकिन क्योंकि राजयोग बन रहा है तो चीज़ें आपके लिए अच्छी ही रहेंगी। अपने से बड़ों से बहुत आराम से बात कीजिएगा, क्योंकि दिख रहा है कि हो सकता है थोड़े आपके उनके साथ वाद विवाद हो जाए, प्रोफेशनल लाइफ हो या पर्सनल लाइफ। साथ ही में धर्म से जुड़ी किसी भी चीज़ की निंदा मत कीजिएगा, वो आप पर भारी पड़ सकता है। लग्न के स्वामी से क्योंकि दसवें में है तो करियर में, बिजनेस में कुछ ना कुछ आपको लाभ ज़रूर मिलेगा। अपने करियर और बिजनेस के बारे में थोड़ा और रिसर्च कीजिएगा तो आपके लिए अच्छा रहेगा। नवामसा के हिसाब से ठीक है समय, आप फ्यूचर प्लानिंग पर इस समय में बहुत ध्यान देंगे और आपको देना भी चाहिए, क्योंकि कुछ बहुत अच्छे आइडियाज़ आपके मन में आ सकते हैं। दशांशा के हिसाब से थोड़ा एग्रेशन दिख रहा है कार्य क्षेत्र में, स्पेशली जॉब करते हैं तो थोड़ा आपके अंदर एग्रेशन ज़्यादा रह सकता है, जिसका थोड़ा बहुत गलत प्रभाव पड़ेगा। लव लाइफ के हिसाब से सब कुछ अच्छा है, कंपेटिबिलिटी रहेगी, हारमोनियस सा एक एटमॉस्फेयर रहेगा, सिंपल सा अच्छा समय आप व्यतीत कर पाएंगे। वैवाहिक जीवन की बात करें तो अपने लाइफ पार्टनर की अच्छी चीज़ों के लिए उनकी तारीफ़ करेंगे तो उनको अच्छा लगेगा और वैवाहिक जीवन अच्छा बीतेगा। सेहत के हिसाब से चेस्ट संबंधित रोग, कफ रोग और कोई इन्फेक्शन आपको पकड़ सकता है। आपको कोई ब्लड डिसऑर्डर्स है, डायबिटीज़ है, बीपी है, तो थोड़ा सा इस समय आपको ध्यान ज़्यादा देना पड़ेगा। लो बीपी है आपको तो थोड़ा ज़्यादा ही ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि meen Rashi के जातकों के लिए कभी-कभी या मीन लग्न के जातकों के लिए लो बीपी की प्रॉब्लम बहुत तकलीफदेह हो सकती है। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, अपने इमोशंस पर अच्छा आपका कंट्रोल रहेगा। सर्वाष्टक के हिसाब से सातवां स्थान फिर से बहुत स्ट्रांग है, तो बिजनेस में आपको अचानक से कुछ अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। 25 तारीख दिन के करीब साढ़े बारह बजे के आसपास चंद्रमा फिर से राशि परिवर्तन करके आपके दसवें स्थान में आ जाएंगे, यानी कि धनु में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पे रहेंगे। दसवें घर में चंद्रमा का आना अच्छा होता है। चंद्रमा एक त्रिकोण स्थान के स्वामी है, उनका केंद्र में जाना राजयोग है। चंद्र मंगल योग बनेगा, पैसे के लिए अच्छा है। और क्योंकि आठवें घर के स्वामी के साथ हैं तो अचानक से पैसा आ सकता है। तो पैसे के हिसाब से, धन के हिसाब से, करियर के हिसाब से, बिजनेस के हिसाब से हफ्ते का अंतिम समय बहुत अच्छा है। बिजनेस करते हैं तो स्पेशली क्योंकि सातवें से चौथा घर है तो अचानक से आपको लाभ मिल सकता है और अपने बिजनेस के ग्रोथ से भी आप बहुत खुश रहेंगे। क्योंकि लग्न पर मंगल के साथ बैठे चंद्रमा की दृष्टि है तो पैसे कमाने पे आपका बहुत फोकस रहेगा और अपने इनकम के सोर्सेस को बढ़ाने का भी आप प्रयत्न करेंगे। लग्न के स्वामी से ग्यारहवें में है, ये भी अच्छा है। तो हफ्ते के अंत की स्थिति आपके लिए अच्छी बन रही है। नवामसा कुंडली बता रही है कि पैसा आएगा, पैसों को लेकर कुछ प्रॉब्लम आ रही थी दूर होगी, पैसों की स्थिति अच्छी दिख रही है। दशांशा के हिसाब से बिजनेस के लिए बहुत अच्छा समय है, करियर के लिए भी, जॉब के लिए भी अच्छा है, लेकिन बिजनेस के लिए अत्यंत अच्छा समय है। लव लाइफ की बात करूं तो यहाँ पे अच्छा है, लेकिन ऐसा दिख रहा है कि आपकी साइड से तो प्यार बहुत जताया जा रहा है, लेकिन शायद आपके पार्टनर की तरफ से अभी थोड़ी सी अनश्योरिटी है, स्पेशली उनके लिए जिनका रिलेशनशिप अभी अभी स्टार्ट हुआ है। चीज़ें अभी थोड़ी आपके लिए अनस्टेबल रहेंगी इन दो ढाई दिनों के लिए। वैवाहिक जीवन की बात करें तो यहाँ पे समय अच्छा है, अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। सेहत के हिसाब से आंखों से संबंधित रोग बने रहेंगे और आपको कोई हृदय रोग है, पेट से संबंधित रोग है तो भी आपको अपना ध्यान रखना है। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, जो फाइनेंस से जुड़ी कुछ पढ़ाई कर रहे हैं या गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए अच्छा समय है। सर्वाष्टक के हिसाब से आठवां स्थान बहुत स्ट्रांग है और अत्यंत स्ट्रांग है, तो अचानक से कोई बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आपके लिए आ सकती है। जो लोग नई जॉब के लिए ट्राई कर रहे थे उनके लिए भी ये समय अच्छा है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको महामृत्युंजय का 108 बार जाप करना है सोमवार को और शिवलिंग का पंचामृत से अभिषेक करना है। तो ये था saptahik rashifal 21 से 27 फरवरी। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।